Yes, good evening all of you. बताओ जरा ऑडियो वीडियो क्लियर है सबको? Good evening. Yes, audio video clear है? तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्या-क्या देख लिया है, अगर आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस मिस कर दिए तो आप लोगों को मैं बता दूं, प्रीवियस क्लासेस में हम लोगों ने सिंगली Linked List कैसे बनाते हैं उसका Insertion Deletion देख लिया था। फिर हम लोगों ने डबली Linked List का भी Insertion Deletion देख लिया था, और आज हम लोग देखने वाले हैं Circular Linked List और उसका Insertion और Deletion वाला पार्ट। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम लोगों ने अभी तक कवर कर ली है। अगर किसी ने पूरी प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो देख लो, उसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, एरे से रिलेटेड सारी चीजें हमने कवर कर ली है। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाला पार्ट कवर कर लिया है, एरे कवर कर लिया है, और अभी हम लोग Linked List कवर करने जा रहे हैं। उसके बाद हम आगे के डेटा स्ट्रक्चर्स करेंगे। ठीक है, तो ये आपका कंप्लीट डीएसए का कोर्स होने वाला है जावा में, वो भी फ्री। ठीक है, Devvrat good evening, Abhiraj, Vicky good evening. चलिए तो हम लोग अब देखते हैं circular linked list, circular linked list in Java. तो अब Circular Linked List का क्या रोल होता है वो देखते हैं। Circular Linked List मतलब कि आपने जो Linked List बनाई है उसको साइक्लिक ऑर्डर में कनेक्ट कर देना है। अभी तक हमने जो Linked List देखी थी वो ऐसी थी कि हमारा ये फर्स्ट नोड था, ठीक है, उसके बाद सेकंड नोड कनेक्टेड होता है, उसके बाद थर्ड नोड कनेक्टेड होता है, फिर फोर्थ नोड कनेक्टेड होता है एंड सो ऑन। ठीक है, इस तरीके से हमारे Linked List बनती है और फर्स्ट एलिमेंट को हेड पॉइंट करता है, और आप अगर चाहो तो लास्ट एलिमेंट के लिए भी अपना पॉइंटर मेंटेन कर सकते हो, वो आपकी एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग है। हम लोगों ने जो पढ़ा है उसमें हमने हेड पॉइंटर को रखा है, टेल पॉइंटर को नहीं रखा है, और टेल पॉइंटर को भी अगर आप मेंटेन करके रखोगे तो आपका कोड और आसान हो जाएगा। ठीक है, तो आप चाहो तो ज्यादा से ज्यादा टेल पॉइंटर को भी रख सकते हो, लेकिन अभी जो हमने करा है उसमें हमने हेड पॉइंटर को ही रखा है। और हेड पॉइंटर को जब हमने रखा है तो हमारा लास्ट लोकेशन में क्या रखा होता है, नल रखा होता है। तो जैसे कि मान लो कि मेरे पास एलिमेंट रखे हैं टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, तो लास्ट नोड कैसे आइडेंटिफाई होता है? तो लास्ट नोड का आइडेंटिफिकेशन मार्क ये है कि हमने लास्ट नोड के नेक्स्ट में नल रखा है। ठीक है, अब Circular Linked List क्या कहता है? Circular Linked List ये कहता है कि आपके लास्ट नोड में नल नहीं रहेगा।
आपके लास्ट नोड में नल नहीं रहेगा, बल्कि आपके लास्ट नोड में फर्स्ट ब्लॉक का एड्रेस रहेगा। मतलब जो हमारा फर्स्ट नोड है ना, फर्स्ट नोड का एड्रेस आप लोग हमारे लास्ट नोड में रखोगे और इस तरह से ये सर्कुलर ऑर्डर में ये चलेगा। मतलब कि अगर आपने 10, 20, 30, 40 किया तो 40 के बाद आप वापस से कहाँ पहुंच जाओगे, 10 पे पहुंच जाओगे। तो इस तरीके की Linked List को हम कहते हैं Circular Linked List. अब ये सिंगली Linked List में भी हो सकता है और डबली Linked List में भी हो सकता है। सिंगली Linked List में क्या होता है कि आपका जो लास्ट पॉइंटर है वो फर्स्ट को पॉइंट करेगा, और डबली Linked List में क्या होगा, डबली Linked List में आपके तीन नोड्स होते हैं, ठीक है ना। तो जैसे कि मान लो कि ये मेरे पास डबली Linked List है, ठीक है। अब चेंजेस बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत माइनर सा चेंज होगा। अगर आपने एक सिंगली Linked List का कोड अगर समझ लिया तो डबली Linked List का भी आपको समझ में आ जाएगा, कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो ये मेरी डबली Linked List हुआ करती थी, ठीक है। डबली Linked List और सिंगली Linked List का फायदा क्या था? डबली Linked List का फायदा ये है कि आप आगे और पीछे दोनों तरफ मूव कर सकते हो, सिंगली Linked List में आप सिर्फ आगे की तरफ मूव कर सकते हो, ठीक है। अब यहां पर कैसे पहचान होती थी फर्स्ट नोड की और लास्ट नोड की? तो फर्स्ट नोड के प्रीवियस में नल होता था, है ना। हमारे पास यहाँ पे दो पॉइंटर होते थे डबली Linked List में, एक प्रीवियस नोड का एड्रेस रखता था और एक नेक्स्ट नोड का एड्रेस रखता था। Previous next, previous next, previous next. तो फर्स्ट नोड की पहचान ये होती थी कि उसके पहले कोई नोड नहीं है, तो उसके पहले कोई नोड नहीं है तो उसके प्रीवियस में नल होता था। और लास्ट नोड की पहचान ये होती थी कि उसके नेक्स्ट में कोई भी नोड नहीं है तो उसके नेक्स्ट में नल होता था। ये उसकी पहचान थी, ठीक है। लेकिन अब यहां पर क्या होगा, यहां पर आपका नल नहीं होगा, नल वाला कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, ठीक है ना, नल वाला कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। अब यहां पर आपका जैसे कि हमने कहा कि जो आपका लास्ट नोड है वो फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा, तो वो तो अभी भी यहां पर रहेगा, ये बात तो बिल्कुल अभी भी वैलिड है, ठीक है, कि आपका जो लास्ट नोड है वो फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा, ठीक है। और फर्स्ट नोड का नेक्स्ट क्या होगा, फर्स्ट नोड का प्रीवियस, फर्स्ट नोड जो है वो आपके लास्ट नोड को पॉइंट करेगा, ये डिफरेंस हो जाएगा, बस ये एक माइनर सा डिफरेंस हो जाएगा, तो ये सर्कुलर डबली Linked List हो जाएगी, ठीक है। अब आप जरा सोच के बताओ कि क्या चेंजेस करना पड़ेगा मुझे अपने एग्जिस्टिंग कोड में कि वो Circular Linked List बन जाए, बताओ। फ्रेमवर्क्स वगैरह, बिल्कुल फ्रेमवर्क्स वगैरह पे भी क्लासेस प्लान करता हूं, एक बार ये कोर्स कंप्लीट हो जाए, ठीक है। चलिए तो बताओ क्या डिफरेंस होगा। बहुत ही एक माइनर सा डिफरेंस एक ये है कि हम लोग वहां पर जब क्रिएट करते थे नोड, जब भी हम नोड क्रिएट करते थे तो हम लास्ट ब्लॉक में नल रखते थे, ठीक है। तो अब यहां पर Circular Linked List जब आप बनाओगे तो लास्ट नोड में नल नहीं रखोगे, लास्ट नोड में हेड का एड्रेस रखोगे, क्योंकि हेड भी इसी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। तो आप जहां पर लास्ट नोड में जो आपका लास्ट नोड होता था उसके नेक्स्ट में आप क्या रखते थे, उसके नेक्स्ट में आप नल रखते थे जब आप सिंगली Linked List नॉर्मली बनाते थे। लेकिन अब यहाँ पर आप नल नहीं रखोगे, यहाँ पर आप क्या रखोगे, लास्ट नोड के नेक्स्ट में, लास्ट नोड के नेक्स्ट में आप हेड का एड्रेस रखोगे, मतलब हेड जिस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है उस लोकेशन का एड्रेस रखोगे तो आपका Circular Linked List हो जाएगा। एक चेंजेस ये है। और दूसरा चेंजेस क्या होता था, जैसे कि अगर आपको लास्ट नोड का पता लगाना होता था तो आप लिखते थे वाइल, जब तक आपका लास्ट मतलब जो भी आपका पी पॉइंटर है जब तक उसका नेक्स्ट नल नहीं हो जाता तब तक आप क्या करते थे, उसको आगे बढ़ाते जाते थे पी को, है ना, पी में असाइन करते आते थे पी का नेक्स्ट, मतलब इस तरीके से आप एक एक कदम अपने पॉइंटर को आगे बढ़ाते जाते थे और आपकी लास्ट नोड की पहचान हो जाती थी। लेकिन अब Circular Linked List में क्या होगा, Circular Linked List में ये कैसे पता चलेगा कि हमारा लास्ट नोड आ गया है? वहाँ पर उसके नेक्स्ट में नल नहीं होगा, उसके नेक्स्ट में फर्स्ट लोकेशन का एड्रेस होगा, मतलब यहाँ पर आप नल नहीं लिखोगे, यहाँ पर आप लिखोगे हेड। जब तक आपके पॉइंटर के नेक्स्ट में हेड नहीं आ जाता तब तक आप आगे मूव करोगे। जैसे ही आपके पॉइंटर के नेक्स्ट में अगर हेड का एड्रेस आ गया, इसका मतलब कि आप लास्ट नोड पर आ चुके हो। तो ये पहचान होती है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है पहला कि आपको कोड में क्या करना है, आपने जहाँ पर भी कोड में नल लिखा था वहाँ पे नल की जगह पर आपको हेड लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। जहाँ पे आप चेक करते थे कि अरे यार ऐसा तो नहीं कि मेरे Linked List में एक ही नोड है, तो कैसे चेक करते थे कि हेड के नेक्स्ट में अगर नल है तो वो एक ही नोड होगा, लेकिन यहाँ पे हमारे हेड के नेक्स्ट में हेड ही होगा। जैसे कि अगर मान लो कि मेरे Linked List में एक ही नोड है, अब देखो अगर एक भी नोड नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है कि हेड किसको पॉइंट कर रहा होगा, नल को। अगर हेड नल को पॉइंट कर रहा है इसका मतलब कि आपकी Linked List एम्प्टी है। लेकिन अगर आपकी Linked List में अगर एक ही एलिमेंट है, ठीक है, अगर आपकी Linked List में एक ही एलिमेंट है तो वो खुद को ही पॉइंट करेगा, ठीक है ना, वो खुद को ही पॉइंट करेगा। मतलब कि हेड के नेक्स्ट में, अगर हेड के नेक्स्ट में अगर हेड का ही एड्रेस रखा है, अगर ये बात है, अगर ऐसा है तो इसका मतलब कि only one node is present. इसका मतलब ये है कि एकमात्र एक ही नोड हमारे Linked List में मौजूद है, ओनली वन नोड एग्जिस्ट, ठीक है, सिर्फ एक ही नोड एग्जिस्ट कर रहा है हमारे Linked List में, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो हमें पता होने चाहिए, सिंगली, Circular Linked List और सिंगली Linked List में डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब हम जब भी Linked List पढ़ रहे हैं तो हमने क्या-क्या चीजें हमें सीखनी है। हमें सीखना है कि Insertion कैसे करेंगे, और Insertion हमें तीन जगह पर करना सीखना होता है। एक तो स्टार्टिंग लोकेशन पर, मतलब फर्स्ट लोकेशन पर, एक मिडिल लोकेशन में मतलब बीच में कैसे Insertion करना है, और एक लास्ट लोकेशन पर कैसे Insertion करना है। और ऑब्वियसली Deletion के लिए भी मुझे यही चीजें सीखनी होती है कि अगर मुझे Linked List में कोई एलिमेंट को डिलीट करना है तो फर्स्ट लोकेशन पे कैसे डिलीट करेंगे, मिडिल में कैसे डिलीट करेंगे और लास्ट में कैसे डिलीट करेंगे, ठीक है।
अब जरा सोच के बताओ कि अगर मुझे बीच का कोई एलिमेंट में Insertion करना है या Deletion करना है तो उसके कोड में और Circular Linked List के कोड में कुछ अलग होगा क्या? सोच के बताओ। जैसे कि अगर मैं कहता हूं कि मुझे 20 और 30 के बीच में 25 इंसर्ट करना है, तो क्या Circular Linked List के कोड में और सिंगली Linked List के कोड में कुछ डिफरेंस होगा क्या? कोई डिफरेंस नहीं होगा। पहले मुझे उस इंडेक्स पर आना पड़ेगा और फिर दोनों पॉइंटर्स को सेट करना पड़ेगा, मतलब कि मुझे ऐसा करना पड़ेगा कि 20 25 को पॉइंट करने लगे और 25 का नेक्स्ट में 30 आ जाए। सेम डबली Linked List में भी और सिंगली Linked List में भी, मतलब Insertion in the middle और deletion in the middle, deletion भी करना होगा तो भी सेम है। मतलब अगर मैंने सिंगली Linked List में तुमको मिडिल में Insertion करना और Deletion करना अगर सिखाया है, डबली Linked List में मिडिल में Insertion और Deletion करना सिखाया है, तो उस कोड में कोई चेंज नहीं होगा, इसलिए हम उस पॉइंट को दोबारा से यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे। Is this clear? क्योंकि सिंगली Linked List और डबली Linked List का जो Insertion पार्ट है मिडिल में वो सेम रहेगा। अगर किसी ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो उसमें देख लेना। अब सब सिर्फ दो चीजें हमारा डिस्कशन का पॉइंट बनता है, है ना? मतलब कि हमने ऑलरेडी मिडिल वाला पार्ट कवर करा हुआ है, हमें सिर्फ ये देखना है कि Circular Linked List में पहला एलिमेंट को इंसर्ट और डिलीट कैसे करते हैं और लास्ट एलिमेंट को इंसर्ट और डिलीट कैसे करते हैं, हमें सिर्फ इस बात पर फोकस करना है। आया समझ में? तो इस लेक्चर में हम लोग क्या सीखने वाले हैं कि Insertion और Deletion फ्रंट नोड का और लास्ट नोड का कैसे करेंगे Circular Linked List में, हमें ये सीखना है। प्रैक्टिस क्वेश्चंस इसमें भी होंगे फैजान, और प्रैक्टिस क्वेश्चंस के लिए मैं एक और प्लेलिस्ट कल से मैं स्टार्ट करने वाला हूं जिसमें कि हम कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग के क्वेश्चंस करेंगे और उसमें सी प्लस प्लस के क्वेश्चंस, सी प्लस प्लस के थ्रू हम लोग कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करने वाले हैं, तो उसमें प्रैक्टिस क्वेश्चन की भरमार होने वाली है। ठीक है, चलिए तो अब यहां पर हम लोग स्टार्ट करते हैं Insertion वाले पार्ट से। तो मैं अपनी ऊपर वाली Linked List को पहले कॉपी कर लेता हूं। चलो सबसे पहले तो हम एक ब्लैंक स्क्रीन से स्टार्ट करते हैं कि मान लो मेरे पास अभी हेड में कुछ भी नहीं है, मतलब अभी मेरी Linked List पूरी खाली है, ठीक है, और अब मैं इंसर्ट नाम का फंक्शन अपना बना रहा हूं। अब जरा तुम लोग खुद मुझे बताना, तुम लोग खुद कोड कर लोगे क्योंकि तुम लोग अब इतने स्मार्ट हो चुके हो, ठीक है। तो अब मान लो कि Circular Linked List, अब देखो नोड तो बिल्कुल वैसे ही बनेगा जैसा पहले होता था, नोड का कोई डिफरेंस नहीं है, नोड क्लास हमारी बिल्कुल वैसी ही होगी जैसे हमने सिंगली Linked List और डबली Linked List में बनाई थी। फिर भी मैं आप लोग को बना के बता देता हूं कि हमारा जो क्लास होगा वो इस तरह की एक ही होगी, ठीक है ना। ये मेरी क्लास होगी नोड की।
जिसमें कि दो एलिमेंट्स को अब अगर मुझे रखना है, जैसे कि एक इंटीजर पार्ट होगा डेटा रखने के लिए और एक नोड रेफरेंस रखेगा नेक्स्ट ब्लॉक का, ठीक है, नेक्स्ट ब्लॉक का रेफरेंस रखेगा नोड, और एक हम एक कंस्ट्रक्टर बनाएंगे, पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर, और उसमें मैं वैल्यू लूंगा जिसको कि मुझे अपने नोड में असाइन करवानी है, ठीक है। तो जो भी मेरे वैल्यू लूंगा मैं उसको इसमें एक्स में असाइन करवा लूंगा। अब आप इसके नेक्स्ट में नल रखो चाहे ना रखो, उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि हमें तो नेक्स्ट को अपडेट ही करना पड़ेगा, नल उसमें से हटाना ही पड़ेगा। अभी तक जो हमने हमारी क्लास बनाई थी उसमें हमने नेक्स्ट में नल डाला था, क्योंकि हमारी सिंगली Linked List और डबली Linked List में बाय डिफॉल्ट नेक्स्ट में क्या होता है, नल होता है। लेकिन जब हम Circular Linked List बनाने वाले हैं तो उसमें हमारे पास नेक्स्ट में नल ना होके हेड का एड्रेस हो सकता है अगर वो लास्ट नोड होगा तो, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं कि अगर मेरा हेड नल है, देखो अब यहां पर सबसे पहले मुझे सोच के बताओ कि इंसर्ट फंक्शन में मुझे क्या-क्या पास करना पड़ेगा। अगर मुझे सिंगली Linked List अगर बनानी है, सर्कुलर सिंगली Linked List, तो मुझे क्या-क्या पैरामीटर इंसर्ट फंक्शन को देने पड़ेंगे बताओ। दो पैरामीटर मुझे देने पड़ेंगे। एक तो मुझे ये देना पड़ेगा कि कौन सी Linked List में मुझे Insertion करना है, तो जैसे कि मान लो कि Linked List है L1, तो Circular Linked List L1 में मुझे Insertion करना है, और कौन सी वैल्यू इंसर्ट करनी है मुझे ये बताना पड़ेगा। ये दो चीजें मुझे बतानी पड़ेगी। अभी बाय डिफॉल्ट में मान के चल रहा हूं कि मुझे एंड में Insertion करना है, ठीक है। और एंड में Insertion का मतलब यह है कि आप फर्स्ट का Insertion भी सीख जाओगे और एंड का भी, क्योंकि अगर Linked List खाली है, अगर Linked List एम्प्टी है, तो इसका मतलब कि मुझे फर्स्ट नोड में ही Insertion करना है, तो उसका लॉजिक सेम रहेगा, ठीक है। तो अब यहां पर हम क्या करेंगे कि जैसे कि मान लो कि मेरी Linked List खाली है, एम्प्टी है, ठीक है, तो मुझे सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि इफ अगर मेरे Linked List जो L1 है उसका हेड अगर क्या है, नल है, अगर उसका हेड नल है इसका मतलब कि अभी मेरी Linked List पूरी खाली है, उसमें कोई भी एलिमेंट मौजूद नहीं है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ऑब्वियसली एक नोड तो मुझे पहले ही बना लेना चाहिए क्योंकि वो तो हमेशा ही बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले मुझे नोड टाइप का एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा और उसका कंस्ट्रक्टर कॉल करके उसमें वैल्यू इनिशियलाइज करनी पड़ेगी जो मुझे अभी यूजर ने दी है, ठीक है। तो ये लिखने से क्या होगा, ऐसा लिखने से एक नोड बन जाएगा और इसके अंदर हमारी वैल्यू जो भी आई है वो आ जाएगी, और बाय डिफॉल्ट इसके अंदर अभी नल रखा है, ठीक है। अभी लेकिन हेड इसको पॉइंट नहीं कर रहा है, इसका नाम है ए, ठीक है। तो ये हमारा एक ए ऑब्जेक्ट बन गया जिसके अंदर हमारी वैल्यू आ गई और नेक्स्ट में नल रखा है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि हमारा हेड अगर नल है, अगर मेरा हेड नल है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं चाहूंगा कि मेरा जो L1 है, L1 डॉट हेड जो है वो किसको पॉइंट करने लगे, ए को। तो ऐसा लिखने से क्या हो जाएगा कि मेरा जो हेड है।
वो किसको पॉइंट करने लगेगा? जो मेरा हेड है वो ए को पॉइंट करने लगेगा। और क्योंकि Circular Linked List है तो Circular Linked List में नल नहीं होता, बल्कि Circular Linked List का जो हमारा नेक्स्ट होता है वो किसको पॉइंट करता है? वो उसी नोड को पॉइंट करता है। मतलब मुझे ए डॉट नेक्स्ट बोलो या हेड डॉट नेक्स्ट बोलो, एक ही बात है, क्योंकि ए और हेड दोनों एक ही लोकेशन को पॉइंट कर रहे हैं। तो मैं कह सकता हूं कि ए डॉट नेक्स्ट में हेड का एड्रेस डाल दो ताकि वो खुद को पॉइंट करने लगे। तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि ए डॉट नेक्स्ट में क्या करो, हेड का एड्रेस डाल दो, मतलब खुद का ही एड्रेस डाल दो। आप चाहो तो यहाँ पे हेड डॉट नेक्स्ट भी लिख सकते हो, क्योंकि हेड और ए एक ही लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। ठीक है, हेड अकेला नहीं लिखना है, एल वन डॉट हेड लिखना है, क्योंकि हमारे Linked List के अंदर कौन सी Linked List का हेड है ये, ये हमें इससे पता चलेगा। ठीक है, तो ये तो हमने कर लिया कि मान लो मुझे फर्स्ट नोड अगर इंसर्ट करना है सिंगली Linked List में तो कैसे करेंगे, सर्कुलर फॉर्म में। ठीक है, अब हम यहां पर देखते हैं कि मान लो मुझे पहले से ही एक नोड ऑलरेडी दिया हुआ है। ठीक है ना, अब ये मेरा ऑलरेडी दिया हुआ है जो इसको पॉइंट कर रहा है। अब मुझे इसके अंदर एक और नोड इंसर्ट करना है। ठीक है, एक और नोड इंसर्ट करना है और एक तरीके से देखा जाए तो वो लास्ट में इंसर्शन होगा। ठीक है, तो अब लास्ट में इंसर्शन कैसे होगा, तो अब सपोज करो कि ऑलरेडी मेरी Linked List में दो तीन एलिमेंट मौजूद है। ठीक है ना, अगर मान लो कि मेरी Linked List में अगर दो तीन एलिमेंट ऑलरेडी मौजूद हैं, जैसे कि इसमें टेन रखा है, इसके अंदर ट्वेंटी रखा है, इसके अंदर थर्टी रखा है। टेन किसको पॉइंट कर रहा है, ट्वेंटी को, ट्वेंटी पॉइंट कर रहा है थर्टी को, और थर्टी किसको पॉइंट करेगा, थर्टी पॉइंट करेगा फर्स्ट लोकेशन को। एम आई राइट? ठीक है, अब मुझे चाहिए कि थर्टी के बाद में मुझे इंसर्शन करना है। देखो मिडिल का इंसर्शन मैं इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि मिडिल का इंसर्शन सेम रहेगा, चाहोगे तो मैं वो भी बता दूंगा, ठीक है ना, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो थर्टी के लास्ट में मुझे इंसर्शन करना है, तो मुझे क्या चाहिएगा, मुझे एक पॉइंटर चाहिएगा जो किसको पॉइंट करने लगे, थर्टी को। ठीक है, तो सबसे पहले मैं एक पॉइंटर बनाऊंगा जिसको कि स्टार्टिंग लोकेशन से स्टार्ट करवाऊंगा। ठीक है, तो ऐसा करेंगे कि एल्स, एल्स पार्ट में अगर मान लो कि मेरा हेड नल नहीं है, मतलब कि मेरे पास ऑलरेडी उस Linked List में कुछ एलिमेंट रखे हैं, तो मैं क्या करूंगा कि एक पॉइंटर पी बनाऊंगा, रेफरेंस पी बनाऊंगा, जो किसको पॉइंट करेगा, हेड को पॉइंट करेगा। और अब मैं अपने पी को आगे मूव कराऊंगा, कब तक बताओ? पहले हम लोग पी को आगे मूव करते थे कि जब तक मुझे नल नहीं मिल जाता। अब क्योंकि ये Circular Linked List है तो Circular Linked List का लास्ट नोड में नल तो रखा नहीं होगा, उसमें रखा होगा फर्स्ट नोड का एड्रेस। और मुझे अपने रेफरेंस वेरिएबल को कहां पे पहुंचाना है, लास्ट नोड तक पहुंचाना है। तो उसको क्या लिखना पड़ेगा बताओ, मुझे वाइल की कंडीशन में क्या लिखना पड़ेगा?
मुझे वाइल की कंडीशन में लिखना पड़ेगा कि जब तक वाइल, वाइल मतलब जब तक, जब तक पी का नेक्स्ट मतलब जो मेरा पॉइंटर जिस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, जब तक उसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस नहीं आ जाता तब तक आगे मूव करते रहो, तब तक पी को नेक्स्ट लोकेशन पर पहुंचाते जाओ। है कि नहीं? यही लिखना पड़ेगा कि देखो क्या कि पी के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है क्या? नहीं, उसमें तो 20 का एड्रेस है, तो पी को आगे मूव कर देंगे तो पी यहां पर पॉइंट करने लगेगा। फिर हम देखेंगे कि क्या पी के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है? नहीं, उसके अंदर तो 30 का एड्रेस है, तो फिर से मुझे पी को आगे मूव करना होगा। और फिर हम देखेंगे कि क्या पी के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है? बिल्कुल हेड का एड्रेस है, तो इसका मतलब हम रुक जाएंगे। अब हम पी लोकेशन पर आ चुके हैं और क्योंकि हमने ऑलरेडी फर्स्ट लाइन में हमने क्या लिखा है कि हमने अपना एक ए नोड बना लिया है, जो वैल्यू हमें रिसीव करी है वो हमने इसमें ले ली है और उसके नेक्स्ट में नल रखा है। अब मुझे सेटलमेंट करना है, अब मुझे सेटलमेंट करना है कि मुझे पी जिस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है तो पी के नेक्स्ट में किसका एड्रेस डालना है? ए का। अभी पी का नेक्स्ट जो था वो फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा था, अब मुझे चाहिए कि पी का जो नेक्स्ट है वो ए को पॉइंट करने लगे। तो मुझे यहां पे लिखना पड़ेगा इस लूप के बाहर कि पी का जो नेक्स्ट है उसमें मैं किसका एड्रेस डाल दूंगा? ए का एड्रेस डाल दूंगा। और फिर अगला काम क्या करना पड़ेगा, ए का जो नेक्स्ट है वो ऑलरेडी नल रखा है, अब मैं चाहूंगा कि वो हेड को पॉइंट करे, तो मुझे यहां पे लिखना पड़ेगा कि भाई जो तुम्हारा ए का नेक्स्ट है ना उसमें हेड का एड्रेस डालो, तब जाके ये Circular Linked List बनेगा। तो मुझे यहां पे लिखना पड़ेगा कि ए का जो नेक्स्ट है, मतलब जो हमने नया नोड बनाया है उसके नेक्स्ट में किसका एड्रेस डाल देंगे, हेड का एड्रेस डाल देंगे, एल वन डॉट हेड। बस ऐसा लिखने से मेरा इंसर्शन हो गया। तो ये इंसर्शन एट द बिगिनिंग और ये insertion at the end, clear है। और मिडिल वाले का इंसर्शन हमने ऑलरेडी सीख लिया था जब हम सिंगली Linked List पढ़ रहे थे। तो ये इंसर्शन वाला पार्ट हो गया। तो चलो इंसर्शन वाला कोड कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं काम करता हूं, सिंगली Linked List के कोड को पहले मैं कॉपी कर लेता हूं, ठीक है ना, और एक नई फाइल बनाता हूं और उसका नाम रखता हूं Circular Linked List। ये जितनी भी फाइल्स हैं इसको भी मैं गिटहब पे या गूगल ड्राइव पे अपलोड करके आप लोग को दे दूंगा, ताकि ताकि आपके पास ये सारा सोर्स कोड रहे। साथ ही साथ मैं इसका पीडीएफ भी जनरेट करके दे दूंगा। अभी मैंने डाला नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ की लिंक और कोड की लिंक भी डाल दूंगा, ताकि आप लोग के पास ये पूरा जितना भी सोर्स कोड है वो भी रहे और पूरा जो हैंड रिटन नोट है वो भी आप लोग के पास रहे, ठीक है। तो वो मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, देखो अभी मैंने पूरा सोर्स कोड कॉपी करके पेस्ट कर दिया, ठीक है ना। मैंने क्या किया, मैंने अभी कुछ नहीं किया, जो सिंगली Linked List का कोड था वो पूरा का पूरा कॉपी पेस्ट कर दिया। अब इसमें से मैं वो कोड हटा दूंगा जो मुझे Circular Linked List में नहीं चाहिए।
ठीक है। अच्छा, नोड तो मुझे चाहिए है, डेटा पार्ट चाहिए, नेक्स्ट पार्ट चाहिए, कंस्ट्रक्टर चाहिए, तो ये कोड तो मुझे चाहिए है, इसको मैं ऐसे ही रहने दूंगा, ठीक है ना। मेरे फाइल का क्लास का नाम रख दूंगा मैं Circular Linked List, ठीक है ना, Circular Linked List, क्योंकि जो डॉट फाइल जावा का नाम है वही हमारी क्लास का नाम होना चाहिए जिसमें हम मेन फंक्शन बना रहे हैं, ठीक है। अब इंसर्ट फंक्शन में हमें क्या करना है, तो इंसर्ट फंक्शन में एक तो हमें Linked List चाहिएगी और दूसरा हमें वैल्यू चाहिएगा जिसको कि हमने एक्स कहा है, ठीक है। ये बात बिल्कुल सही है कि अगर मुझे Circular Linked List में, अगर मुझे Circular Linked List में अगर मुझे Insertion करना है तो मुझे क्या-क्या चाहिएगा। अभी मैं इसका रिटर्न टाइप वॉइड कर देता हूं, ठीक है ना। मैं एक काम करता हूं, इसका रिटर्न टाइप वॉइड कर देता हूं। अब मैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट डॉट करके कॉल करवाऊंगा, ठीक है। तो पिछली बार हमने स्टैटिक के थ्रू देख लिया था, इस बार हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट डॉट करके कॉल कराएंगे। तो हमने हमारी Linked List ले लिया और एक्स वैल्यू, वैल्यू ले ली जो मुझे इंसर्ट करना है। अब मैं चेक करूंगा कि क्या मेरा हेड नल है। अगर मेरा हेड नल है मतलब मेरी लिस्ट एम्प्टी है। अगर मेरी लिस्ट एम्प्टी है तो पहले हम क्या करते थे कि हमारे हेड को ए को पॉइंट कर देते थे। ये बात तो अभी भी हमें करना पड़ेगा कि जो हमारा एकमात्र नोड बना है, ठीक है ना, अगर आपको कंफ्यूजन हो तो मैं आपको ड्रॉ करके बता देता हूं कि अभी क्या हुआ। अभी हमारा एक ए नोड बना, ये मेरा एक ए नोड बना और इस ए नोड में मैंने कोई एक वैल्यू डाल दी, ठीक है ना। जैसे कि मान लो मैंने टेन डाल दिया और उसके अंदर अभी नल रखा है, और अभी मेरा हेड किसको पॉइंट कर रहा है, अभी मेरी Linked List खाली है तो हेड अभी नल को पॉइंट कर रहा है। अब मैं क्या करूंगा कि कहूंगा कि हेड को ए को पॉइंट करवा दो, ठीक है। तो ए, हेड जो है वो ए को पॉइंट करने लगेगा। ये काम तो हो गया जो कि पहले भी हो रहा था। सिंगली Linked List से कंपेयर करवा रहा हूं मैं, सिंगली Linked List से कंपेयर करके कर रहा हूं ताकि आपको खुद समझ में आ जाए कि सिंगली Linked List और डबली Linked List में क्या चेंज है। तो इस कोड में कोई चेंज नहीं होगा, बस चेंजेस हमें क्या करना पड़ेगा कि अभी ए के नेक्स्ट में नल रखा हुआ है, हम चाहेंगे कि ए के नेक्स्ट में क्या आ जाए, ए के नेक्स्ट में इसी नोड का एड्रेस आ जाए, मतलब हेड का एड्रेस आ जाए। तो मुझे यहां पर एक लाइन इसके अंदर और ऐड करनी पड़ेगी, वो क्या, वो ये कि ए के नेक्स्ट में मुझे असाइन करना पड़ेगा हेड का address L one dot head. तो इस तरीके से मेरा सिंगल एलिमेंट Insertion हो गया, ठीक है। अब मान के चलो कि मेरे पास ऑलरेडी दो तीन एलिमेंट प्रेजेंट थे। ऐसा भी हो सकता है कि सिंगली Linked List ऑलरेडी, हमारे पास ऑलरेडी Circular Linked List बनी हुई है, उसके अंदर कुछ एलिमेंट ऑलरेडी मौजूद हैं, जैसे कि इसके अंदर टेन रखा है, इसके अंदर ट्वेंटी रखा है, इसके अंदर थर्टी रखा है और लास्ट वाला फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। मान लो कि ये Circular Linked List बनी हुई है, तो इसका मतलब अब मेरा एल्स पार्ट चलेगा क्योंकि मेरा हेड नल तो है नहीं। अब मेरा हेड नल नहीं है तो हम एल्स में आ जाएंगे, ठीक है। अब एल्स में हमने क्या किया है, ये रिटर्न हटा देता हूं क्योंकि मैं वॉइड अब रखा है, मैंने रिटर्न कुछ नहीं रखा।
तो अब यहाँ पर सबसे पहले मुझे एक पी पॉइंटर बनाया है, मतलब एक रेफरेंस वेरिएबल बनाया है जो फर्स्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, वो तो हमें अभी भी बनाना पड़ेगा कि एक पी रेफरेंस वेरिएबल बना लेंगे जो हेड को पॉइंट करेगा, ये बात बिल्कुल सही है। अब मुझे क्योंकि लास्ट में Insertion करना है तो मुझे पी रेफरेंस वेरिएबल को लास्ट तक लेके जाना पड़ेगा, जो कि हम सिंगली Linked List में भी करते थे। और हम सिंगली Linked List में क्या लिखते थे कि जब तक पी का नेक्स्ट नल नहीं हो जाता तब तक मुझे अपने पी वेरिएबल को आगे बढ़ाना है, नल लिखते थे। लेकिन यहां पर चेंजेस क्या होगा बताओ, यहां पे हमें क्या चेंजेस करना पड़ेगा, क्योंकि अब नल तो होगा नहीं उसमें, उसमें एड्रेस होगा हेड का, उसमें एड्रेस होगा हेड का, तो मुझे यहां पे लिखना पड़ेगा L one dot head, L one dot head, मतलब कि वो किसको पॉइंट करने लगे, जब तक वो हेड को नहीं पॉइंट करता आपका पी पॉइंटर तब तक आप अपने पी को आगे बढ़ाओगे। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि जब आपका पी उस लोकेशन को पॉइंट करने लगेगा जिसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस रखा है, और उस समय ये वाइल लूप आपका ब्रेक हो जाएगा। अब आपने क्या लिखा है, बिल्कुल सही, अब आपने क्या लिखा है कि पी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डाल दो। ठीक है, पी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डाल देंगे, ए का एड्रेस डाल देंगे मतलब कि आपने जो नया नोड बनाया है ये आपका नया नोड है, ठीक है, ये नया नोड है जिसका नाम है ए। तो आपने कहा कि पी के नेक्स्ट में ए का एड्रेस डाल दो, ये बात बिल्कुल सही है, वो तो अभी भी हमें करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन एक काम हम हमें और करना पड़ेगा कि अब हमारा जो ए का नेक्स्ट है जिसमें कि नल रखा है उसके अंदर मुझे एड्रेस डालना पड़ेगा हेड का। तो यहां पे मुझे एक लाइन और ऐड करनी पड़ेगी कि ए के नेक्स्ट में क्या करो, हेड का एड्रेस डाल दो। ये काम मुझे और करना पड़ेगा। आया समझ में? तो देख रहे हो तुम, सिर्फ एक एक लाइन का चेंज मैंने किया है, बस बस दो लाइन चेंज करिए, एक ये वाली लाइन चेंज करिए मैंने, एक ये वाली लाइन चेंज करिए, और वाइल लूप में नल की जगह हेड लिखा है, बस ये तीन जगह मैंने चेंजेस किया है सिंगली Linked List के कोड में, और मेरा Circular Linked List का Insertion बन गया। मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आप डबली Linked List में भी सर्कुलर वाला कोड खुद से लिख सको, आपको पता होना चाहिए कि कहां पे चेंजेस करना है, ठीक है ना। बस आपका जो ए जो आप नोड ऐड कर रहे हो उसमें नल ना रख के हमें हेड का एड्रेस रखना है, इस बात का ध्यान रखना है। तो जहां जहां पे नल था वहां पे हमने हेड डाल दिया। प्रिंटिंग के कोड में भी थोड़ा सा चेंजेस होगा। हमारा प्रिंटिंग का कोड स्टार्ट से स्टार्ट होता था और जब तक नल नहीं मिलता था तब तक हम आगे बढ़ते थे। अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें कहना पड़ेगा कि जब तक, जब तक आपका स्टार्ट कहां ना पहुंच जाए, जब आपका स्टार्ट का नेक्स्ट, जब तक आपका स्टार्ट का नेक्स्ट जहां तक हेड पे ना पहुंच जाए, एल वन डॉट हेड, ठीक है, जब तक आपके स्टार्ट, स्टार्ट मतलब जो भी आपका पॉइंटर है, जब तक उसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस ना आ जाए तब तक आप आगे बढ़ाते जाओगे। ये काम हमें करना पड़ेगा।
ठीक है ना। और Insertion इन द मिडिल वाले का कोड बिल्कुल वही रहेगा, Insertion इन द मिडिल में कोई चेंजेस नहीं होगा, सारा कोड वही रहेगा, ठीक है ना, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। बस चेंजेस आपको कहाँ करना पड़ सकता है कि अगर आपने Insertion एट द मिडिल बोला है और अगर मान लो कि आपने यहाँ पर पोजीशन की जगह वैल्यू ली है, अगर आपने वैल्यू ली है तो अगर आपने इंसर्शन विद द वैल्यू करा है कि इस वैल्यू के बाद इंसर्शन करना है, तो आपको ये चेक करना पड़ेगा कि जहाँ पर आप इंसर्शन कर रहे हो कहीं वो लास्ट नोड तो नहीं है। अगर लास्ट नोड होगा तो फिर आपको यहाँ पर लास्ट नोड में हेड का एड्रेस इंसर्ट करना पड़ेगा, मतलब ये वाला कोड लिखना पड़ेगा। कुल मिलाकर ये है, ये जो ये वाला जो कोड लिखा था ना हमने, पी डॉट नेक्स्ट में ए डाला है, उसके बाद एक लाइन ये और ऐड करनी पड़ेगी, बस ये एक लाइन ऐड करनी पड़ेगी। लेकिन वो तब होगा जब आपका लास्ट नोड में इंसर्शन होगा तब। अभी हम ये मान के चल रहे हैं कि हम लास्ट नोड में इंसर्शन नहीं कर रहे हैं, हम मिडिल में इंसर्शन कर रहे हैं। फर्स्ट और लास्ट का मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अभी डिलीशन पर हम आते हैं थोड़ी देर में, ठीक है। डिलीशन के कोड पे अभी हम आते हैं। डिलीशन के कोड अभी एरर दे देगा वो, क्योंकि मैंने डिलीशन का कोड लिखा नहीं है तो अभी वो एरर देगा। तो एक काम करता हूं मैं कि Circular Linked List पास कर देता हूं या फिर इसको कमेंट कर देता हूं थोड़ी देर के लिए, ठीक है। अच्छा, Insertion एट द मिडिल में एक चेंजेस हमें और करना पड़ेगा कि हमारे क्लास का नाम क्या करना पड़ेगा, Circular Linked List, ठीक है ना, Circular Linked List करना होगा। तो यहां पर Circular Linked List हमने रिटर्न टाइप कर दिया, रिटर्न टाइप में काम करते वॉइड कर देते हैं, ठीक है, कुछ भी रिटर्न हमें नहीं करने की जरूरत है। और प्रिंटिंग के उसमें भी वही करना पड़ेगा, प्रिंटिंग के केस में भी हमें स्टैटिक हटाना पड़ेगा। अभी के लिए स्टैटिक हम हटा देते हैं ताकि हम ऑब्जेक्ट डॉट करके कॉल कर सके। और यहाँ पे मैं Circular Linked List का ऑब्जेक्ट पास कर रहा हूँ। बिल्कुल सही कहा हॉक विजिबल ने, चैनल को वापस से मेहनत करना होगा, बिल्कुल सही कहा तुमने। तो थोड़ा सा तुम भी शेयर करो, आप लोग भी, तो थोड़ा सा बेनिफिट होगा। चलो, तो अब डिलीशन एक तो हटा देते हैं अभी के लिए, अभी के लिए मैं डिलीशन हटा देता हूं थोड़ी सी देर के लिए, ठीक है। डिलीशन को मैं हटा देता हूं और यहां पर मैं Circular Linked List का मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूं, ठीक है। Circular Linked List का ऑब्जेक्ट बनाता हूं और Circular Linked List का कंस्ट्रक्टर कॉल करता हूं। तो इस तरीके से मैंने Circular Linked List का एक ऑब्जेक्ट बना दिया L1। अब मुझे फंक्शन कॉल करना है तो मुझे L1 dot insert function call करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने अब स्टैटिक हटा दिया है, है ना। आप लोगों ने देखा कि मैंने स्टैटिक हटा दिया है। तो स्टैटिक में क्या होता है, स्टैटिक फंक्शन जो होता है वो डायरेक्टली कॉल हो जाता है, लेकिन अगर स्टैटिक फंक्शन नहीं है तो हमें ऑब्जेक्ट डॉट करके उसको कॉल करना पड़ता है। देखा जाए तो मुझे L1 को एक्सप्लिसिटली पास करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि इम्प्लिसिटली वो पास हो जाता है, लेकिन ये समझाने के लिए कि पैरामीटर कौन-कौन से रिक्वायर्ड होता है हमारे फंक्शन को, इसलिए मैंने उसमें कोई चेंजेस नहीं किया है।
ठीक है, इसलिए मैंने अलग से एल वन एक्सप्लिसिटली पास कर दिया है। और अभी मैं ये वाला हटा देता हूँ, डिलीशन वाला कोड, और एल वन डॉट प्रिंट कर देता हूँ। ठीक है, अब जरा देखो, हमने पहले Circular Linked List का ऑब्जेक्ट बनाया, उसके अंदर पहले हमने Insertion करवाया टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, तो टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी इंसर्ट हो गया। और फिर हम मिडिल में इंसर्ट करवा रहे हैं पोजीशन जीरो पे फाइव और पोजीशन फोर पे थर्टी फाइव। अच्छा, इसको भी मैं एक चेंज कर देता हूं, मैं इसको अभी मैं डिलीशन इन द मिडिल वाला हटा देता हूं कोड। अभी हम सिर्फ नॉर्मल देखते हैं कि ये वर्क करता है कि नहीं। ठीक है, तो अगर कुछ प्रॉब्लम लगेगी तो हम इसको चेंजेस करेंगे। तो मैं इसको चलाता हूं, तो अभी हमारे पास क्या प्रिंट हुआ, टेन ट्वेंटी थर्टी, टेन ट्वेंटी थर्टी दो बार प्रिंट हो गया। ठीक है ना, मतलब हमारी Linked List तो बन रही है लेकिन हमारे प्रिंटिंग फंक्शन में कुछ प्रॉब्लम है, हमारा प्रिंट फंक्शन दो बार प्रिंट कर रहा है। तो चलो देखते हैं कि वो दो बार क्यों प्रिंट कर रहा है। ठीक है, दो बार प्रिंट कर रहा है वो, तो क्यों दो बार प्रिंट कर रहा है, जरा हम हमारे प्रिंट फंक्शन को चेक करें। तो प्रिंट फंक्शन देखो, जब भी चेक करना है ना कोड को, तो हमेशा एक Linked List का ले लो, है ना। एक आपकी जैसे कि मान लो कि ये Linked List है, ठीक है, अब इसको ड्राई रन करो। अब इसमें क्या है कि आपका स्टार्ट जो है वो हेड को पॉइंट कर रहा है, ठीक है, तो आपका स्टार्ट जो है वो हेड को पॉइंट कर रहा है। अब देखो इसमें क्या लिखा है कि क्या स्टार्ट का हेड नल है, क्या स्टार्ट का हेड नल नहीं है, तो स्टार्ट का हेड क्योंकि नल नहीं है तो आपने उसको प्रिंट करा तो टेन प्रिंट हो गया, बिल्कुल ठीक है। फिर आपने स्टार्ट को नेक्स्ट लोकेशन पर ले गए बिना कोई कंडीशन चेक किए, तो आपने अपने स्टार्ट को नेक्स्ट लोकेशन पर पहुंचा दिया, ठीक है ना। कंडीशन यहाँ पर प्रॉब्लम है, समझ गए, मैं आ गया है मुझे, फिर भी आप लोग को भी समझाना चाहता हूँ स्टेप बाय स्टेप कैसे आइडेंटिफाई करोगे। फिर सेकेंड लूप चला, आपने देखा कि क्या स्टार्ट के नेक्स्ट में हेड है क्या, कि क्या ट्वेंटी के नेक्स्ट में हेड है, नहीं, ट्वेंटी के नेक्स्ट में तो थर्टी का एड्रेस है। तो इसका मतलब आपने ट्वेंटी प्रिंट किया और स्टार्ट को आगे पहुंचा दिया, तो स्टार्ट आगे पहुंच के इस लोकेशन पर आ गया, ठीक है, थर्टी पर आ गया। अब आपने चेक किया आ, कि क्या थर्टी का नेक्स्ट हेड है, क्या थर्टी का नेक्स्ट हेड नहीं है, तो आपने थर्टी को प्रिंट किया और बिना कंडीशन के आपने नेक्स्ट लोकेशन पे पहुंचा दिया, ठीक है। तो अब आपका स्टार्ट किसको पॉइंट करने लगा, आपका स्टार्ट पॉइंट करने लगा फोर्टी को, ठीक है। अब आपने देखा कि क्या आपका स्टार्ट का नेक्स्ट हेड है क्या, बिल्कुल आपका स्टार्ट का हेड नेक्स्ट है, तो आपका यहाँ पर ये लोके क्या हो जाएगा, ये लूप, ये लूप ब्रेक हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपका यहाँ पर एक एलिमेंट कम प्रिंट होना चाहिए था। तो यहाँ पर क्या हुआ है, टेन इंसर्ट हो गया, ट्वेंटी इंसर्ट हो गया, थर्टी इंसर्ट हो गया, ओके। हमने फंक्शन दो बार कॉल करा लिया है, हमने प्रिंट फंक्शन को दो बार कॉल करा लिया है, एक प्रॉब्लम ये है। और दूसरी प्रॉब्लम क्या है वो मैं बताता हूं। अब जैसे कि मैंने इसको चलाया तो दूसरी प्रॉब्लम ये है कि हमारा लास्ट एलिमेंट प्रिंट नहीं हो रहा है। और लास्ट एलिमेंट क्यों नहीं प्रिंट हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर कंडीशन में क्या लिखा है, कि अगर आपका स्टार्ट का नेक्स्ट अगर हेड हो जाता है तो आपको प्रिंट नहीं करना है। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि अगर मेरा स्टार्ट का हेड, अगर मेरा स्टार्ट का नेक्स्ट अगर हेड हो जाता है तो लूप तो ब्रेक करना है, ये बात तो सही है, लेकिन लास्ट एलिमेंट को प्रिंट भी तो करना पड़ेगा। तो लास्ट के एलिमेंट को प्रिंट हमें जरूर करना है डेटा लिखकर। तो ये कोड हमें एक्स्ट्रा इसके अंदर ऐड करना पड़ेगा। बस ऐसा लिखने से अब हमारा कोड बिल्कुल सही हो जाएगा। तो देखो 10, 20, 30, 40 प्रिंट हो गया। क्लियर है सबको? तो हमने Insertion करना देख लिया है Circular Linked List में। अब हम देखते हैं Deletion कैसे होगा। इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताओ। ठीक है ना, क्लियर है? क्योंकि हमारा लास्ट नोड जो है वो प्रिंट नहीं हो पा रहा था इसमें, क्योंकि हमारा स्टार्ट जो था वो लास्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा था। तो अगर लास्ट नोड के नेक्स्ट में हेड आ गया है तो हम इसको प्रिंट नहीं कर रहे थे, बाहर कर दे रहे थे। तो हमें पहले प्रिंट भी करना पड़ेगा, तो इसलिए हमें एक एलिमेंट को और बाहर से हमने प्रिंट कर दिया। अब हम Deletion पर आते हैं, ठीक है। तो Deletion के लिए क्या करना पड़ेगा, तो पहले तो मैं ये Linked List को ले लेता हूं। सेम बात जो मैंने बताई कि Deletion in द मिडिल के कोड में कोई चेंज नहीं होगा, जो हमने सिंगली Linked List का Deletion देखा था वही रहेगा। अब हमें देखना है कि Deletion अगर फर्स्ट के एलिमेंट को करते हैं, अगर मुझे फर्स्ट का एलिमेंट डिलीट करना है तो क्या चेंज करना पड़ेगा, और अगर लास्ट का एलिमेंट डिलीट करना है तो क्या चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि मिडिल में तो Circular Linked List का कोई रोल ही नहीं है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि अगर मुझे Deletion करना है तो अब बताओ Deletion अगर मुझे करना है तो मुझे क्या-क्या पैरामीटर पास करना पड़ेगा। एक पैरामीटर तो पास करना पड़ेगा कि कौन सी Linked List में मुझे Deletion करना है, उस Linked List का ऑब्जेक्ट। और सेकंड मुझे यह बताना पड़ेगा कि कौन सी वैल्यू मुझे डिलीट करनी है। बताओ कौन सी वैल्यू मुझे डिलीट करनी है वो मुझे बताओ, ठीक है। तो जैसे कि मुझे 10 डिलीट करना है तो यहाँ पे मैं वैल्यू में 10 दूंगा। अगर मुझे 20 डिलीट करना है तो मैं 20 बोलूंगा, 40 डिलीट करना है तो 40 बोलूंगा, ठीक है। तो जो भी नोड, जो भी वैल्यू मुझे डिलीट करनी है वो मैं यहाँ पर पास करूंगा। अब सिंगली Linked List के केस में मैंने तुम लोग को बताया था कि जिस भी नोड को मुझे डिलीट करना है दो पॉइंटर को हमें मेंटेन करना पड़ेगा। एक पॉइंटर उस लोकेशन को पॉइंट करेगा जिसको कि मुझे डिलीट करना है, और एक पॉइंटर उसके प्रीवियस लोकेशन को पॉइंट करेगा, क्योंकि सिंगली Linked List में हमें पीछे की तरफ नहीं जा सकते, आगे की तरफ जा सकते। तो क्योंकि सिंगली Linked List में हम पीछे की तरफ नहीं जा सकते और अगर मुझे पीछे वाले के नोड का एड्रेस पता होना चाहिए, तो इसलिए मुझे एक पॉइंटर और मेंटेन करना पड़ेगा जो कि प्रीवियस लोकेशन का एड्रेस रखेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर हम दो पॉइंटर बनाएंगे या फिर दो रेफरेंस वेरिएबल कह सकते हैं जावा में, क्योंकि पॉइंटर नहीं होता है, लेकिन मैंने कहा कि मुझे आदत है पॉइंटर बोलने की। तो दो रेफरेंस वेरिएबल लगेंगे। एक रेफरेंस वेरिएबल लगेगा जो कि करंट नोड को पॉइंट करेगा, और करंट नोड मेरा कौन सा होगा, करंट नोड होगा अभी मेरा हेड को पॉइंट करेगा।
और एक और हम नोड ले लेंगे जो कि प्रीवियस लोकेशन को पॉइंट करेगा। अभी प्रीवियस लोकेशन स्टार्टिंग में कुछ भी नहीं है तो वो उसके अंदर अभी नल होगा, ठीक है। तो ऐसा लिखने से क्या हुआ, ऐसा लिखने से हमारे दो पॉइंट, दो रेफरेंस बन गए, एक करंट हो गया और एक प्रीवियस हो गया। प्रीवियस में अभी नल है, ठीक है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे चेक करना पड़ेगा कि इफ, पहली बात तो हम ये देखेंगे कि करंट जो है वो नल तो नहीं है। अगर करंट नल है इसका मतलब कि मेरी Linked List ही एम्प्टी है। तो अगर मेरा करंट अगर नल आ गया, ठीक है ना, मैं यहाँ पर लिख देता हूं कि अरे अगर करंट ही मेरा नल है तो हम सिंपली क्या बोल देंगे, हम प्रिंट कर देंगे system dot out dot print L N, और यहां पर हम बोल देंगे list is empty. List already क्या है, एम्प्टी है, तो हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। और अगर ऐसा है, अगर ऐसा नहीं है, एल्स if, तो हम ये चेक करेंगे कि अच्छा ठीक है, करंट अगर मेरा नल नहीं है, अगर मेरा करंट नल नहीं है तो ऐसा तो नहीं कि करंट तो नल नहीं है लेकिन करंट का नेक्स्ट नल है। इसका क्या मतलब हुआ, सॉरी करंट का नेक्स्ट में करंट नल नहीं है एंड करंट के नेक्स्ट में हेड है। अब हेड है इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब कि एकमात्र वही नोड मौजूद है, ठीक है ना। बल्कि इसकी भी जरूरत नहीं है, हम तो डायरेक्टली क्या कर देते हैं, हम तो यहाँ पे लिख देते हैं कि डेटा को कंपेयर कर लो आप तो सिंपल, कि आपका करंट नोड नल नहीं है मतलब कि प्रेजेंट है वो नोड, और आपके उसके डेटा के अंदर क्या रखा है। अगर डेटा के अंदर वही वैल्यू रखी है जो आपकी वैल्यू थी तो तो ठीक है, नहीं तो आप आगे बढ़ जाओगे। तो आप ये चेक करोगे कि जब तक जब तक आपको करंट डेटा में वैल्यू नहीं मिल जाती है जो आपको डिलीट करना है और आपका करंट नोड भी अभी नल नहीं हुआ है, तो आपको अपने करंट नोड को आगे बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन करंट नोड को आगे बढ़ाने से पहले प्रीवियस नोड में करंट नोड का एड्रेस असाइन कर दो और फिर करंट नोड को आगे बढ़ाओ। क्या कहना चाह रहा हूं समझाता हूं मैं। ये दो लाइन का कोड लिखना पड़ेगा पहले तो, ठीक है ना। इसको मैं वाइल लूप के अंदर लिखूंगा, इसको मैं वाइल लूप के अंदर लिखूंगा। देखो क्या करना है हमें, अगर मेरा करंट नोड नल नहीं है, मतलब कि जिस लोकेशन को मेरा करंट नोड पॉइंट कर रहा है अगर वो नल नहीं है मतलब कि नोड एग्जिस्ट कर रहा है। अगर नोड एग्जिस्ट कर रहा है तो जब तक जब तक मेरा डेटा नहीं मिल जाता तब तक मैं अपने करंट नोड को आगे बढ़ाऊंगा। तो यहां पर एक वाइल लूप हम लगाएंगे, वाइल, ठीक है, जब तक मेरा करंट नोड नल नहीं हो जाता, या तो मेरा, अच्छा करंट नोड नल तो कभी होगा नहीं, करंट नोड का नेक्स्ट, जब तक मेरा करंट नोड का नेक्स्ट हेड को नहीं पॉइंट करने लगता, इसका मतलब कि जब तक मैंने पूरी Linked List ट्रेवर्स नहीं करी है, है ना। अगर मेरे करंट नोड के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस नहीं है, अगर मेरे करंट नोड के हेड में हेड में एड्रेस फर्स्ट का नहीं है, हेड का नहीं है, इसका मतलब अभी मेरे Linked List का एंड नहीं आया है।
ठीक है, इसका मतलब अभी मेरे Linked List का एंड नहीं आया है। और साथ ही साथ एंड, और साथ ही साथ अगर मेरा करंट नोड का जो डेटा है अगर वो वैल्यू के बराबर नहीं है, इसका मतलब कि मुझे वैल्यू भी नहीं मिली। अगर ये दोनों बातें अगर ट्रू होती है, अगर ये दोनों बातें सच हो जाती है, इसका मतलब क्या है कि मेरा लास्ट नोड भी नहीं आया है और मुझे वैल्यू भी नहीं मिली है। अब लास्ट नोड भी नहीं आया और वैल्यू भी नहीं मिली है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मुझे अपनी सर्चिंग को आगे लेकर जाना पड़ेगा, मुझे अगले एलिमेंट को सर्च करना पड़ेगा। ठीक है, यहां से आप चाहो तो इस कंडीशन को हटा भी सकते हो, इस कंडीशन का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, इस कंडीशन को आप हटा भी सकते हो। ठीक है, तो अगर करंट आपका नल होगा तो आप बोल दोगे कि लिस्ट एम्प्टी, और अगर करंट नल नहीं है तो आप पहले उस नोड को सर्च करोगे जिसको कि आपको डिलीट करना है। तो आपका करंट पॉइंटर किसको, पहले तो करंट को असाइन करवा लो प्रीवियस में, तो करंट को प्रीवियस में असाइन करवा लिया तो आपका करंट और प्रीवियस दोनों एक ही लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। और फिर आप कहोगे कि करंट को नेक्स्ट लोकेशन पर पहुंचा दो, तो आपका करंट यहां पर पहुंच जाएगा। और फिर आप चेक करोगे कि क्या आपका लूप दोबारा से चलेगा, क्या आपका नेक्स्ट हेड को पॉइंट कर रहा है क्या, देखो जरा, क्या आपके करंट का नेक्स्ट हेड को पॉइंट कर रहा है क्या? नहीं, वो तो थर्टी को पॉइंट कर रहा है। तो क्या आप जो वैल्यू डिलीट करना चाहते हो वो है क्या ये करंट के डेटा में क्या वही वैल्यू रखी है जिसको आपको डिलीट करना है? अब ये ट्रू हो गया तो तो आपको दोबारा से आगे बढ़ना पड़ेगा। ये ट्रू हो गया इसका मतलब कि वो वैल्यू अभी नहीं मिली है, तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। तो मान लो कि मुझे डिलीट करना था फोर्टी, तो इसका मतलब ये बात तो फॉल्स हो गई। तो मेरा क्या होगा, मुझे प्रीवियस को पॉइंट करेगा आगे वाला नोड, मतलब जो मेरा करंट था वो प्रीवियस बन जाएगा और करंट आगे पहुंच जाएगा। ठीक है ना, मतलब प्रीवियस हमेशा एक कदम पीछे होगा, प्रीवियस हमेशा एक कदम पीछे होगा और करंट हमेशा एक कदम आगे होगा। फिर हम चेक करेंगे कि क्या ये वही वैल्यू है जो डिलीट करना है, नहीं। तो फिर हम क्या करेंगे कि करंट का नेक्स्ट हेड है क्या, नहीं, तो हम करंट को आगे बढ़ाएंगे और प्रीवियस को भी आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो प्रीवियस मेरा यहां आ जाएगा और करंट मेरा यहां आ जाएगा। अब दो बातें हो सकती है, या तो पहली कंडीशन फॉल्स होगी या तो दूसरी कंडीशन फॉल्स होगी, दोनों में से एक फॉल्स होना तय है। मतलब अब ये लूप ब्रेक होगा ही होगा, है ना, अब ये लूप ब्रेक होगा ही होगा। मान के चलो कि अगर मेरे करंट का next not equal to head है, ये कंडीशन तो अब फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि अब करंट का हेड जो है, नेक्स्ट जो है वो तो मेरा हेड है नहीं, ठीक है ना, क्योंकि करंट के नेक्स्ट में अब हेड आ चुका है। करंट के नेक्स्ट में क्या आ चुका है, करंट के नेक्स्ट में हेड आ चुका है, तो इसका मतलब ये कंडीशन तो क्या हो गई, फॉल्स हो गई, तो अब लूप ब्रेक हो गई होगा। ठीक है, और अगर मान लो कि ये नहीं है तो इस कंडीशन से ब्रेक हो सकता है कि मान लो मुझे वैल्यू मिल गई तो मेरा करंट लोकेशन उस नोड को पॉइंट कर रहा है, तो दोनों में से किसी एक कंडीशन के कारण मेरा लूप ब्रेक हो जाएगा।
अब मुझे चेक करना है कि कौन सी कंडीशन के कारण मेरा लूप ब्रेक हुआ है। तो मुझे चेक करना पड़ेगा कि इफ, अब मुझे दोबारा से चेक करना पड़ेगा कि क्या जो मेरा करंट नोड जिसको पॉइंट कर रहा है, क्या उसके डेटा में वही वैल्यू रखी है क्या जो मुझे डिलीट करनी थी। अगर ऐसा है तो इसका मतलब ये हुआ कि सेकेंड कंडीशन के कारण मेरा ब्रेक हुआ होगा कि हाँ मुझे वो नोड जो डिलीट करना है उसी नोड पे मेरा पॉइंटर पॉइंट कर रहा है current node, am I right. तो मान लो कि मुझे 40 को डिलीट करना था और मेरा करंट उसी को पॉइंट कर रहा है, तो करंट के डेटा में वही नोड रखा है, ठीक है ना। अब क्या-क्या सिनेरियो हो सकता है वो सारा हमें यहाँ पर हैंडल करना है। अब मुझे पॉइंटर मेरा उस लोकेशन को पहुँच चुका है जिसको मुझे डिलीट करना है। अब क्या-क्या हो सकता है, जिस नोड को मुझे डिलीट करना है वो फर्स्ट नोड भी हो सकता है, वो मिडिल का नोड भी हो सकता है और वो लास्ट का नोड भी हो सकता है। तो यहाँ पर मुझे कंडीशन लगानी पड़ेगी कि वो जो नोड मुझे डिलीट करना है वो फर्स्ट नोड है, सेकेंड नोड है या लास्ट का नोड है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं चेक कैसे करूँगा, पहले मैं चेक करूँगा कि अगर मेरा करंट नोड और हेड दोनों अगर सेम है, मतलब कि मुझे फर्स्ट लोकेशन को डिलीट करना है, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे चेक करूँगा कि इफ अगर मेरा करंट नोड और हेड का एड्रेस अगर सेम है, अगर मेरा करंट नोड और हेड का एड्रेस अगर सेम है, मतलब मुझे फर्स्ट नोड को ही डिलीट करना है। तो अगर मुझे फर्स्ट नोड को डिलीट करना है, यहाँ पे मैं कमेंट में लिख देता हूँ first node to be deleted, first node to be deleted. अगर मान लो कि मुझे पहले नोड को ही डिलीट करना है तो क्या करना पड़ेगा? अगर मुझे फर्स्ट नोड को ही डिलीट करना है तो जरा इमेजिन करो कि मेरा करंट इसको पॉइंट कर रहा है, ठीक है, और प्रीवियस किसको पॉइंट कर रहा होगा? प्रीवियस पे तो अभी नल होगा, क्योंकि अगर प्रीवियस पे नल होगा, क्योंकि अभी उस पे तो कुछ है नहीं, तो मेरा करंट नोड ये हो जाएगा। अगर ऐसा है तो अब फिर से सिनेरियो हो सकता है कि मेरे Linked List में एकमात्र एलिमेंट तो नहीं है। अगर मेरी Linked List में एकमात्र यही नोड होगा तो तो मुझे सीधे सीधे हेड को नल कर देना है। ऐसा भी तो हो सकता है। देखो सारे कॉर्नर केसेस सोचने पड़ेंगे, अगर सारे कॉर्नर केसेस नहीं सोचोगे तो दिक्कत हो सकती है। आपको हर सिनेरियो को हैंडल करना है। अब मान के चलो कि एकमात्र यही नोड रखा है 40, इसके अंदर Linked List में कुछ और है ही नहीं, तो फिर क्या करना पड़ेगा? सीधे सीधे हेड को नल कर दोगे। तो ये कैसे पता चलेगा? ये ऐसे पता चलेगा कि आप चेक करोगे कि क्या आपके करंट, करंट भी इसी को पॉइंट कर रहा है और हेड भी इसी को पॉइंट कर रहा है, तो क्या करंट के हेड नेक्स्ट में हेड है क्या? यहाँ पे आप चेक करोगे कि अब जो आपका करंट है वो हेड को पॉइंट कर रहा है, एंड साथ ही साथ ये चेक करो कि इफ अगर आपका करंट, अगर आपका करंट का नेक्स्ट, अगर आपके करंट के नेक्स्ट में भी अगर हेड रखा है, तो इसका मतलब कि आपके पास वो एकमात्र नोड है। आप सीधे सीधे क्या करोगे, उसमें हेड में नल असाइन कर दोगे, बस, और कुछ भी नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, सीधे सीधे हेड में क्या असाइन कर देना है, नल, क्योंकि एकमात्र वही नोड आपके Linked List में था।
लेकिन अगर मान लो कि ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, इसका मतलब ये वाला सिनेरियो है, इसका मतलब ये वाला सिनेरियो है, आपका करंट इसको पॉइंट कर रहा है और अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपका प्रीवियस तो नल को पॉइंट कर रहा है क्योंकि करंट के प्रीवियस में तो कुछ है नहीं, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा कि आपके प्रीवियस को लास्ट लोकेशन पर पहुंचाना पड़ेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अब आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि आपका हेड किसको पॉइंट करने लगे, आपका हेड पॉइंट करने लगे आपके नेक्स्ट लोकेशन को। पहले तो ये करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप पहले क्या करोगे, एल्स पार्ट में, एल्स पार्ट का कोड अब मैं लिख रहा हूं कि अगर मुझे फर्स्ट नोड को ही डिलीट करना है लेकिन Linked List में एक से ज्यादा एलिमेंट मौजूद है, deletion from the first node and more than one elements are present in my circular linked list. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले तो मुझे अपने हेड को आगे बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मैं कहूंगा कि L1 का जो हेड है वो किसको पॉइंट करे, जो मेरा करंट नोड है ना उसके नेक्स्ट को पॉइंट करने लग जाए। तो एक काम तो हो गया हमारा कि मेरा हेड जो है वो आगे लोकेशन को पॉइंट करने लगा। लेकिन अभी मुझे एक करेक्शन और करना पड़ेगा कि मुझे लास्ट नोड का जो एड्रेस था ना उसमें मुझे फर्स्ट का एड्रेस, उसमें मुझे हेड का एड्रेस डालना पड़ेगा। ये तो नोड डिलीट हो गया, ठीक है ना, ये नोड डिलीट हो गया, इसमें कोई चिंता की बात नहीं है, हेड भी आ गया। लेकिन अब मुझे लास्ट नोड पे जाना पड़ेगा। तो लास्ट नोड पे जाने के लिए मैं ये वाला कोड कॉपी कर लेता हूं। कौन सा वाला कोड, आ, हमने Insertion के टाइम पे लिखा था ना, ये वाला कोड, ये वाला कोड मैं कॉपी कर लेता हूं, ठीक है। तो ये यहां से यहां तक, अब मैं एक पॉइंटर बनाऊंगा, ठीक है, मैं एक पॉइंटर बनाऊंगा जो हेड को पॉइंट करेगा, और जब तक मेरे नेक्स्ट में हेड का एड्रेस नहीं आ जाता तब तक मैं आगे मूव करूंगा, ठीक है। तो वो कोड मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा, लेकिन वो कोड मुझे पहला लिखना पड़ेगा और ये कोड मुझे बाद में लिखना पड़ेगा। बताओ क्यों? क्योंकि हेड का एड्रेस तो बाद में अपडेट होगा ना, पहले मुझे उसको यूज करना है, मुझे इस हेड को बाद में अपडेट करना है क्योंकि अभी मेरा लास्ट लोकेशन पॉइंट कर रहा है उसको, तो पहले मेरा पी पॉइंटर लास्ट लोकेशन पर आ जाएगा इस लूप के कारण। तो इस लूप के कारण पी पॉइंटर मेरा लास्ट लोकेशन को पॉइंट करने लगेगा और करंट नोड मेरे हेड को पॉइंट कर रहा है, ठीक है। अब मेरा हेड आगे मूव हो चुका है और बस लास्ट एक लाइन का कोड और करना है, वो क्या कि मेरा पी पॉइंटर अब लास्ट लोड लोकेशन को पॉइंट करने लगा, ठीक है ना। अब जो मैंने कोड लिखा है उसके कारण पी पॉइंटर मेरा लास्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। अब मुझे बस इतना सा काम करना है कि जो मेरा पी पॉइंटर जिसको कि मैं वाइल लूप के थ्रू लास्ट लोकेशन पर ले आया हूं उसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस असाइन कर दूं।
ठीक है ना। तो मुझे बस एक लाइन का कोड यहाँ पे और लिखना है कि पी के नेक्स्ट में, क्योंकि जो लास्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है उसमें मैं हेड का एड्रेस असाइन कर दूं, दैट्स इट। तो ये मेरा डिलीशन फ्रॉम द बिगिनिंग हो गया। सिर्फ डिलीशन फ्रॉम द बिगिनिंग में थोड़ा सा दिमाग लगेगा, बाकी मिडिल वाला और लास्ट वाले का डिलीशन एक लाइन का कोड है, ठीक है ना। सिर्फ मेहनत आपके फर्स्ट लाइन में लगेगी, और वो भी इसलिए लग रही है क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि सिंगल Linked List में हम सिर्फ आगे बढ़ सकते हैं, पीछे नहीं जा सकते। एक प्रॉब्लम यह है, और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि इसमें दो केसेस बन सकते हैं। एक हो सकता है कि एक ही नोड एग्जिस्ट कर रहा है, और ऐसा भी हो सकता है कि एक से ज्यादा नोड एग्जिस्ट कर रहे हैं, इसलिए हमें यहां पर इतने कंडीशन बनानी पड़ी, ठीक है। लेकिन अगर मुझे लास्ट नोड को डिलीट करना है तो उस केस में प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। तो एक तो केस हमारा ये हो गया पूरा का पूरा इफ पार्ट कि अगर मेरा करंट नोड बराबर हेड है, अगर मेरा करंट नोड बराबर हेड है तो इसका मतलब कि, अ, जो नोड मुझे डिलीट करना है वो फर्स्ट नोड है। तो ये मेरा पूरा इफ का पार्ट हो गया। अब हम आते हैं एल्स पार्ट में। एल्स पार्ट मतलब कि अब ये बात है कि अब जो मुझे डिलीशन करना है वो कहां पर होगा, वो हो सकता है कि लास्ट में हो या फिर ना हो। अब मैं चेक करूंगा कैसे, अब मैं यहां पे चेक करता हूं एल्स इफ। अब मैं चेक करता हूं कि जो मुझे नोड डिलीट करना है वो लास्ट का तो नहीं है। कैसे पता चलेगा? जो मुझे नोड डिलीट करना है वो करंट उसको पॉइंट कर रहा है। चेक करो कि क्या उसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है क्या, ये चेक करो, ठीक है। अगर उसके नेक्स्ट में जिस नोड को मुझे डिलीट करना है, अगर उसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है, इसका मतलब मुझे डिलीशन करना है एट द एंड, मतलब मुझे आखिरी वाले नोड को डिलीट करना है। बहुत सिंपल है आखिरी नोड को डिलीट करना। आखिरी नोड को डिलीट करना इसलिए सिंपल है क्योंकि प्रीवियस नोड का एड्रेस मेरे पास मौजूद है, क्योंकि जब मैंने कोड लिखा है तो मैंने इस तरीके का कोड लिखा है कि वो उसके पास करंट नोड जो है वो लास्ट लोकेशन को पॉइंट कर रहा है और प्रीवियस नोड जो है उसके प्रीवियस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। तो मुझे कुछ भी नहीं करना, मुझे ये करना है कि प्रीवियस मतलब जो करंट नोड का प्रीवियस नोड है उसके नेक्स्ट में किसका एड्रेस डालना पड़ेगा, हेड का। बस इतना सा काम करना है, अपने आप ये लास्ट वाला डिलीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो मुझे बस एक लाइन का कोड लिखना है क्या, कि अगर ऐसा है कि अगर उसका नेक्स्ट नोड अगर हेड है, मतलब लास्ट नोड को अगर डिलीट करना है तो उसका प्रीवियस नोड जो है उसके नेक्स्ट में अभी करंट का एड्रेस है, उसमें हेड का एड्रेस डाल दो, बस एक लाइन का कोड है और कुछ भी नहीं करना, दैट्स इट, है ना। मेहनत खाली पहले वाले कोड में थी, अब कोई मेहनत नहीं है। और अगर ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है तो इसका मतलब कि डिलीशन एट द बिगिनिंग भी नहीं है, डिलीशन एट द एंड भी नहीं है, मतलब कि डिलीशन इन द मिडिल है। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि डिलीशन इन द मिडिल है।
तो बस आप यहाँ पर ये चेक करोगे कि डिलीशन इन द मिडिल है क्या। अगर डिलीशन इन द मिडिल है तो अब आपको मिडिल का नोड डिलीट करना है, और मिडिल का नोड डिलीट करने का कोड बिल्कुल वही है जो हमने पहले देखा था, बहुत सिंपल है। क्या करना पड़ेगा देखो, जैसे कि मान लो कि मेरे पास ये Linked List मौजूद है, ठीक है, 10 20 30 40 50 मान लो ये मेरे पास रखी हुई है और मेरा ये Linked List बना हुआ है। अब मुझे मान लो कि 40 को डिलीट करना है, तो 40 को कौन पॉइंट कर रहा है, करंट, और प्रीवियस 30 को पॉइंट कर रहा है। अब मान लो मुझे इस नोड को डिलीट करना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रीवियस के नेक्स्ट में करंट का नेक्स्ट डालना है। प्रीवियस का नेक्स्ट जो है वो किसको पॉइंट करना चाहिए, करंट का नेक्स्ट, क्योंकि करंट का नेक्स्ट ये है। बस एक ही लाइन का कोड लिखना है और कुछ भी नहीं करना। प्रीवियस के नेक्स्ट में करंट का नेक्स्ट, बस एक लाइन का कोड है, ठीक है ना। प्रीवियस के नेक्स्ट में क्या करना है, करंट का नेक्स्ट डालना है, दैट्स इट, बस हो गया, ठीक है। ये पूरा का पूरा हमने कब लिखा, जब हमारा करंट वैल्यू मुझे मिल चुकी है। ये वाला पूरा इफ यहां पर खत्म हो जाएगा, और नहीं तो फिर एल्स, नहीं तो फिर एल्स पार्ट में क्या बोल देंगे हम, वैल्यू नॉट फाउंड सिस्टम, क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि हमें वैल्यू मिली ही नहीं, तो हम बोल देंगे system dot out dot print L N value not found, value not found, that's it. अगर आप लोग पूरा पेशेंसली अगर फॉलो कर रहे हो तो समझ में आ गया होगा। आया कि नहीं आया समझ में? अब इस कोड को कर लेते हैं, ठीक है। अब मैं आपको वही वाला कोड लूंगा जो हमने सिंगली Linked List का डिलीशन लिया था, क्योंकि चीजें वही की वही हैं, सिर्फ उसी को ही मैं मॉडिफाई कर रहा हूं, ठीक है। तो deletion in the linked list वाला जो था मैं उसी कोड को कॉपी कर रहा हूं और Circular Linked List वाले में पेस्ट कर रहा हूं, क्योंकि आप देखोगे तो आधे से ज्यादा कोड वही का वही है, थोड़ा बहुत ही चेंजेस है, बाकी मोस्टली कोड वही है, ठीक है। चलो, तो deletion in circular linked list, इसका मैं नाम रख देता हूं deletion in circular linked list. अच्छा, इसके अंदर मुझे दो पैरामीटर पास करना पड़ेगा। एक तो मुझे पास करना पड़ेगा मेरा Circular Linked List का ऑब्जेक्ट, और दूसरा कौन सी वैल्यू डिलीट करनी है, ठीक है। सबसे पहले मैं दो पॉइंटर यहां पे लूंगा, एक पी पॉइंटर है जो कि करंट नोड जिसको मैं अभी कह रहा था, है ना, तो पी पॉइंटर करंट को पॉइंट कर रहा है, तो मैं यहाँ पे अभी लिख देता हूं तुमको समझाने के लिए कि यहां पर जो मैंने पी लिखा है वो एक्चुअल में कौन सा है, मेरा करंट पॉइंटर है ना, करंट लोकेशन जिसको मुझे डिलीट करना है। तो करंट लोकेशन मेरा हेड को पॉइंट कर रहा है और प्रीवियस जो है वो नल को पॉइंट कर रहा है। तो सिचुएशन समझो जरा क्या है। सिचुएशन ये है कि मान लो मेरे पास ये Linked List है, ठीक है, ये मान लो मेरे पास Linked List है, Circular Linked List, टेन के बाद ट्वेंटी है, ट्वेंटी के बाद थर्टी है और थर्टी वापस से टेन को पॉइंट कर रहा है और फर्स्ट लोकेशन को मेरा हेड पॉइंट कर रहा है। तो अब मैंने पी अपना रेफरेंस वेरिएबल बनाया जो कि हेड को पॉइंट कर रहा है, तो ये मेरा पी रेफरेंस वेरिएबल बना जो कि हेड को पॉइंट करेगा और प्रीवियस में अभी नल रखा है। ठीक है, अगर किसी को भी अभी नहीं समझ में आया था तो अब और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब केस वन, केस वन क्या है कि मेरा पी नल नहीं है, पी नल नहीं है इसका मतलब कि मेरा एक नोड मौजूद है और पी का डेटा वही है जो मुझे डिलीट करना था, मतलब वही वैल्यू है, मतलब नोड वही पहला वाला ही है जो मुझे डिलीट करना है। तो ये कौन सा हो गया, deletion from the first location, deletion from the first location. ठीक है, अब यहां पर हमने पहले क्या किया था, हमने बोल दिया था कि हाँ ये डिलीटेड है और उसके हेड में हम क्या कर रहे थे, पी के नेक्स्ट लोकेशन का एड्रेस डाल दे रहे थे। ये तो हम करेंगे, ये तो हम करेंगे, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि अब ये Circular Linked List का केस है, तो अब हमें यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि मान लो अब Circular Linked List और सिंगली Linked List में क्या चेंजेस होगा वो देखो। अगर मान लो कि ये एकमात्र नोड है, अगर ये एकमात्र नोड है तो इसका मतलब कि मुझे इसके हेड में सीधे सीधे नल असाइन करना है, तो मुझे यहां पर सीधे सीधे डिलीट नहीं करना, मुझे यहां पर एक कंडीशन और लगानी पड़ेगी कि इफ अगर ऐसा है तो पहले मुझे ये चेक करना पड़ेगा कि पी का जो नेक्स्ट है, पी का जो नेक्स्ट है उसमें कहीं मेरा हेड का एड्रेस तो नहीं रखा, ये मुझे चेक करना पड़ेगा। अगर पी के नेक्स्ट में, अगर पी के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है, मतलब कि एकमात्र यही नोड है, तो मुझे सीधे सीधे एल वन के हेड में नल असाइन करना पड़ेगा। ये एक तो चेंजेस करना पड़ेगा। तो अगर मान लो कि जिस नोड को मुझे डिलीट करना है वो पहला ही वाला नोड है और वो नल भी नहीं है, तो मैं ये चेक करूंगा कि क्या उसके नेक्स्ट में हेड का एड्रेस है, मतलब कि एकमात्र वही तो नोड नहीं है जो मुझे डिलीट करना है। अगर ऐसा है तो सीधे सीधे हेड में नल डाल दो, और नहीं अगर ऐसा है, नहीं ऐसा है तो इसका मतलब कि मुझे एक से ज्यादा नोड मेरे पास मौजूद है, ठीक है। और अगर नहीं ऐसा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक से ज्यादा नोड मेरे Linked List में मौजूद है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब चेंजेस क्या होगा सिंगली Linked List और डबली Linked List में समझो। ये कोड तो हमें लिखना ही है कि एल वन के नेक्स्ट में हम क्या कर देंगे, हेड को हमें आगे बढ़ाना पड़ेगा, है ना। ये बात तो मुझे करना ही पड़ेगा कि हेड को मैं आगे नेक्स्ट लोकेशन पर पॉइंट करवा दूंगा। अभी मेरा पी पॉइंटर इसको पॉइंट कर रहा है और मुझे इसको नोड को डिलीट करना है, तो मुझे पी का नेक्स्ट, पी का नेक्स्ट मतलब ये है, मुझे यहां पर हेड को पहुंचाना है, ये काम तो करना है। लेकिन Circular Linked List है तो मुझे अपने लास्ट पॉइंटर को भी एडजस्ट करना पड़ेगा और लास्ट लोकेशन का एड्रेस मेरे पास है नहीं, तो मुझे यहां पर इसको अपडेट करने से पहले, अपने हेड को अपडेट करने से पहले मुझे लास्ट लोकेशन का एड्रेस चाहिएगा। तो मैं एक पॉइंट नोड बना देता हूं, लास्ट नाम रख देता हूं उसका, और उसको मैं स्टार्ट करता हूं फर्स्ट लोकेशन से।
ठीक है, और मैं इसको लास्ट पे पहुंचाऊंगा। वाइल इसको लास्ट पे कैसे पहुंचाऊंगा, मैं कहूंगा कि जब तक मेरे लास्ट के नेक्स्ट में, जब तक मेरे लास्ट के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस नहीं आ जाता दोबारा से, ठीक है ना, जब तक मेरे लास्ट के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस नहीं आ जाता तब तक मैं लास्ट को आगे मूव कराऊंगा, लास्ट में लेके जाऊंगा लास्ट का नेक्स्ट। ये काम थोड़ा सा एक्स्ट्रा मेरा बढ़ जाता है। हाँ, ये काम को अगर आपको कम करना है तो आप अपना एक और पॉइंटर मेंटेन कर सकते हो, टेल पॉइंटर, जो कि हमेशा लास्ट लोकेशन को पॉइंट करेगा। तो आप अपनी Linked List में हमेशा दो पॉइंटर मेंटेन कर सकते हो, एक जो हेड फर्स्ट को पॉइंट करे और एक जो लास्ट को पॉइंट करे। अगर आपने दो पॉइंटर मेंटेन कर लिए हैं तो ये वाला काम आपका बच जाएगा, आपके पास ऑलरेडी टेल पॉइंटर होगा, लास्ट लोकेशन का एड्रेस होगा, आप डायरेक्टली उसको यूज कर सकते हो। ठीक है, अभी मैं मान के चल रहा हूं कि मेरे पास लास्ट लोकेशन का एड्रेस नहीं है। ठीक है, तो before updating your last node, अगर आपको अपने लास्ट नोड को हेड को अपडेट करना है, उन सबसे पहले कुछ भी चीज को अपडेट करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अभी आपका लास्ट नोड जो है ये है, आपका लास्ट पॉइंटर इसको पॉइंट करने लगा, तो इसको अपडेट करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपने पहले तो लास्ट लोकेशन पर पहुंचा दिया, अब आप यहां पर हेड को अपडेट करोगे। पहले आपने हेड को यूज करा ताकि आपका लास्ट पॉइंटर पे पहुंच गए, अब आपका हेड आगे मूव कर जाएगा। तो आपका हेड कहां पे पॉइंट करने लगा, अब आपका हेड इस लोकेशन को पॉइंट करने लगा। और फिर आपको क्या करना पड़ेगा कि लास्ट का जो नेक्स्ट है उसमें हेड का एड्रेस डालना पड़ेगा, ताकि वो इसको ना पॉइंट करके इसको पॉइंट करने लगे। तो आप कहोगे कि लास्ट का जो नेक्स्ट है उसमें अब हेड का एड्रेस डाल दो ताकि ये फर्स्ट वाला नोड डिलीट हो जाए। इस तरीके से फर्स्ट नोड डिलीट होगा। ठीक है ना चचा। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, लास्ट के नेक्स्ट में क्या करना पड़ेगा, एल वन डॉट हेड का एड्रेस डालना पड़ेगा। आया समझ में? इस तरह से हमारा डिलीशन होगा। तो देख रहे हो खाली मेहनत कहां पर है, मेहनत सिर्फ Insertion deletion from the front पे ही मेहनत है, अब कोई मेहनत नहीं होगी, अब काम आसान है। देखो ऐसा नहीं है कि हमने देखा कि अरे यार इतना मेहनत लग रहा है तो हम थक जाएंगे, नहीं, कुछ नहीं है, मेहनत हो गई, जो मेहनत करनी थी कर ली, अब अब कोई मेहनत नहीं है। ठीक है ना, अब तो एक एक लाइन का कोड है। तो जैसे कि ये टेन है, ये ट्वेंटी है, ये थर्टी है, ये फोर्टी है। ठीक है, टेन ट्वेंटी को पॉइंट कर रहा है, ट्वेंटी थर्टी को पॉइंट कर रहा है, थर्टी फोर्टी को पॉइंट कर रहा है, पहले वाले लोकेशन को हेड पॉइंट कर रहा है और लास्ट वाला लोकेशन फिर से फर्स्ट को पॉइंट कर रहा है। तो ये वाली मेहनत तो हमारी केस वन के लिए हो गई। अब हम केस टू में आते हैं। केस टू में हमने क्या करेंगे, हम हमें पता चल गया कि फर्स्ट नोड को तो डिलीट नहीं करना है। अब फर्स्ट नोड को डिलीट नहीं करना है तो हम पी पॉइंटर को आगे बढ़ाएंगे जब तक मुझे वो वैल्यू नहीं मिल जाती जिसको मुझे डिलीट करना है। और प्रीवियस नोड पॉइंट करेगा पहली लोकेशन को और पी पॉइंटर करंट नोड को पॉइंट करेगा। तो पी पॉइंटर आगे बढ़ता जाएगा और उसके पीछे पीछे पी प्रीवियस चलेगा। तो पी पॉइंटर आगे बढ़े, उससे पहले उसका एड्रेस कौन रख लेगा? प्रीवियस वाला। तो मान लो कि अब मुझे 40 को डिलीट करना है मतलब लास्ट नोड को डिलीट करना है। तो लास्ट नोड को डिलीट करना है तो पी पॉइंटर मान लो यहाँ पर पहुँच गया और उसके पहले लोकेशन पर प्रीवियस आ गया है, ऐसा मान लो, ठीक है। तो ये वाइल लूप खत्म हो गया और पी पॉइंटर हमारे उस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है जिसको मुझे डिलीट करना है। अब पहले हम क्या चेक करते थे लास्ट लोकेशन को फाइंड करने के लिए कि जो मुझे नोड डिलीट करना है कहीं वो लास्ट नोड तो नहीं है। ये चेक करने के लिए हम ये देखते थे कि पी के नेक्स्ट में नल तो नहीं रखा। अगर पी के नेक्स्ट में नल रखा है मतलब वो लास्ट नोड है। लेकिन अब यहाँ पर हम ये नहीं लिखेंगे कि पी के पी नल तो नहीं है। अच्छा पी नल है इसका मतलब कि हम ये बोलेंगे कि लास्ट नोड को मुझे डिलीट करना है, ठीक है। एक सेकेंड, पी का डेटा अगर वैल्यू नहीं है तो मैं पी को आगे बढ़ा रहा हूं, ठीक है। अब अगर पी नल नहीं है, पी नल नहीं है, अच्छा ऐसा भी तो हो सकता है कि हमारा आगे आगे पहुंचते पहुंचते ऐसी लोकेशन पर पहुंच गया जो कि नल है, लेकिन यहां पर नल नहीं होगा। यहां पे हमें यह चेक करना पड़ेगा कि इफ पी का नेक्स्ट, पी का नेक्स्ट अगर क्या हो जाए, अगर पी का नेक्स्ट अगर क्या हो जाए एल वन डॉट हेड, ये हमें लिखना पड़ेगा। यहाँ पे हमें नल को हटाना है, नल नहीं होगा अब, अब हमें लिखना पड़ेगा एल वन डॉट हेड। अब मेरा पी पॉइंटर जिसको पॉइंट कर रहा है उसके नेक्स्ट में कहीं हेड का एड्रेस तो नहीं आ गया, ठीक है। अगर उसके नेक्स्ट में एल हेड का एड्रेस आ गया, ठीक है, यहां पर आपको ये नल चेक नहीं होगा, यहां पे आपका चेक होगा क्या, यहां पे आपका चेक होगा कि उसके नेक्स्ट में हेड तो नहीं है, नल कहीं पर भी नहीं लिखना क्योंकि नल तो मेरे इसमें होगा ही नहीं, ठीक है ना। तो आपको वाइल लूप में क्या लिखना है, आपको वाइल लूप में लिखना है कि जब तक पी के नेक्स्ट में हेड का एड्रेस नहीं है तब तक आप आगे बढ़ते जाओ, ठीक है। अब दो बातें हो सकती हैं, एक तो ये हो सकता है कि आपका फर्स्ट कंडीशन के कारण वाइल लूप ब्रेक हुआ हो, या फिर सेकंड कंडीशन के कारण वाइल लूप ब्रेक हुआ, ठीक है। तो अब ऐसा हो सकता है कि आपने देखा कि आपका लास्ट नोड पे पहुंच गया है, अब आपका लास्ट नोड पे पहुंच गया है और आप ये भी चेक करो कि उसी नोड को तो आपको डिलीट नहीं करना। अगर ऐसा है कि लास्ट नोड पे भी पहुंच गया है एंड उसी नोड को आपको डिलीट करना था, p dot data equal to value, उसी नोड को अगर आपको डिलीट करना है, अगर उसी नोड को डिलीट करना है तो आप तो पहले ये बोल दोगे कि हाँ मैंने उसको डिलीट कर दिया। चेंजेस क्या करना पड़ेगा, चेंजेस ये करना पड़ेगा कि पहले आप कहते थे कि प्रीवियस के नेक्स्ट में पी का नेक्स्ट चला जाए, अभी भी वही कोड रहेगा, कोई चेंज नहीं है। अभी भी आप क्या कहोगे, प्रीवियस का नेक्स्ट, पी का नेक्स्ट मतलब फर्स्ट नोड का एड्रेस, प्रीवियस का नेक्स्ट मतलब फर्स्ट नोड का एड्रेस। और अभी भी क्या कर रहे हैं हम, अभी भी हम यही कह रहे हैं कि एक काम करो, प्रीवियस का जो नेक्स्ट है उसमें फर्स्ट नोड का एड्रेस डाल दो, तो कोड यही रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। चेंजेस कहाँ होगा, चेंजेस ये होगा कि मान लो जो मुझे नोड डिलीट करना है वो बीच का नोड है। अब बीच का नोड है कैसे पता चलेगा, एल्स इफ, एल्स इफ अगर मान लो ऐसा है कि मेरा पी का नेक्स्ट हेड नहीं है, ठीक है ना, P dot next is not equal to head, इसका मतलब कि बीच का कोई नोड है एल वन डॉट हेड, ठीक है, एंड मेरा डेटा एलिमेंट भी है जो मुझे डिलीट करना है, P dot data is equal to value. ये दोनों बातें सही हैं कि मेरा पी डॉट नेक्स्ट हेड नहीं है, P dot head next head नहीं है, इसका मतलब कि बीच का कोई नोड है और वही वैल्यू है जो मुझे डिलीट करनी है, तो इसका मतलब डिलीशन तो करना है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक ही लाइन का बस कोड लिखना है, वो क्या कि प्रीवियस का जो नेक्स्ट है उसमें क्या करना है, पी का नेक्स्ट असाइन कर देना है, दैट्स इट, बस। पी पॉइंट कर रहा है उस लोकेशन को जो मुझे डिलीट करना है। पी का नेक्स्ट मतलब अगला वाला नोड, और प्रीवियस वाले में क्या कर दो, प्रीवियस वाले को बोलो कि तुम पी के नेक्स्ट को पॉइंट करो ताकि पी वाला गायब हो जाए। और नहीं तो फिर एल्स, अगर इसमें से कोई सी भी कंडीशन ट्रू नहीं है, इसका मतलब कि हमारा क्या है, एलिमेंट फाउंड ही नहीं है, मतलब जो एलिमेंट मैं डिलीट करना चाह रहा हूं वो मौजूद ही नहीं है। तो एल्स पार्ट में हम बोल देंगे कि element not found, element not found, that's it. ये हमने हमारा पूरा कोड लिख लिया है। आई होप कि ये कोड हमने सही लिखा हो, जो हमने इतना बड़ा कोड लिखा है। तो इसको मैं चेक कर लेता हूं। तो पहले तो मैं अपना पुराना कोड एग्जीक्यूट करता हूं। तो जैसे ही मैंने अपना पुराना कोड एग्जीक्यूट किया तो मेरे पास 10, 20, 30, 40 मेरी Linked List में मौजूद है। अब मैं एक एक करके चेक करता हूं सारे टेस्ट केसेस। तो पहले मैं 10 को डिलीट करने की कोशिश करता हूं, फिंगर क्रॉस कर लो कि कोड सही हो, ठीक है। तो अब मैं काम करता हूं कि मैं डिलीट करने की कोशिश करता हूं किसको, मेरे Linked List में से फर्स्ट एलिमेंट को डिलीट करने की कोशिश करता हूं। तो मेरे, पहले तो मैं इस फंक्शन को कॉल करने के लिए मैं लिखूंगा एल वन डॉट डिलीट, इस फंक्शन को मैं कॉल करूंगा और इसको मैं कहूंगा कि तुम डिलीट करो 10 को, ठीक है। और अब मैं इसको रन करके देखता हूं, 10 डिलीटेड, देखो 10 डिलीट हो गया और 20, 30, 40 मेरे पास बचा है। मतलब फर्स्ट एलिमेंट डिलीट हो पा रहा है जबकि मेरे पास एक से ज्यादा एलिमेंट मौजूद है। अब मैं चेक करता हूं कि 40 डिलीट हो पाएगा क्या, वो भी चेक कर लेते हैं। तो अब मैं फिर से इस फंक्शन इसको कॉपी करता हूं इस लाइन को, और अब मैं कहता हूं कि एक काम करो 40 को चेक करो क्या कि वो डिलीट हो पा रहा है क्या, सारे कॉर्नर केसेस को टेस्ट करना पड़ेगा। तो अब मैं यहां पे लिखता हूं 40, अगेन फिंगर क्रॉस कर लो, और अब इसको रन करते हैं।
फोर्टी भी डिलीट हो गया, देखो फोर्टी इज डिलीटेड और ट्वेंटी थर्टी मेरे पास बचा हुआ है, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूं कि अब मैं इस लाइन को दोनों को कमेंट कर देता हूं, मैं दोनों लाइन को कमेंट कर देता हूं, ठीक है, ताकि मेरे पास टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी सारे रहें। हमने फर्स्ट को चेक कर लिया, लास्ट को चेक कर लिया। अब मैं चेक करता हूं कि क्या मिडिल का एलिमेंट डिलीट हो सकता है क्या, तो थर्टी को डिलीट करके देखता हूं। तो यहां पर मैं लिखता हूं, मैं इस लाइन को कॉपी करता हूं और अब मैं मिडिल का एलिमेंट डिलीट करने की कोशिश करता हूं, मतलब थर्टी, कि क्या थर्टी डिलीट हो जाएगा प्रॉपरली। इसको मैं रन करके देखता हूं तो देखो थर्टी भी डिलीट हो गया, टेन ट्वेंटी फोर्टी बचा, थर्टी डिलीट हो गया। बहुत ही सही, ये भी ठीक है। तो अब एक काम करते हैं कि अब मैंने टेन भी डिलीट कर दिया, फोर्टी भी डिलीट कर दिया, सारे डिलीट कर दिए, ठीक है। अब मैं ट्वेंटी को भी डिलीट कर देता हूं। अभी पहले मैं रन करके आपको दिखा देता हूं। हमारा टेन डिलीट हो गया, थर्टी डिलीट हो गया, फोर्टी डिलीट हो गया, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी बचा है। अब मैं चेक करता हूं कि क्या ट्वेंटी, मतलब कि अगर मेरी Linked List में सिर्फ एक नोड मौजूद है, क्या वो भी डिलीट हो जाएगा? चेक करते हैं। तो मैं यहां पर इसको कॉपी करता हूं और ट्वेंटी को डिलीट करता हूं और फिर इसको रन करता हूं। तो बिल्कुल सब कुछ डिलीट हो गया है। अब ये एक्सेप्शन मुझे पता था आएगी ही, और ये इसलिए आई है क्योंकि ये प्रिंट फंक्शन के कारण आई है, क्योंकि हमने प्रिंट फंक्शन में चेक नहीं लगाया होगा। जरा चेक करो, प्रिंट फंक्शन में हमने चेक नहीं लगाया है कि अगर मेरा Linked List ही अगर खाली हो गई तो, तो हमें यहाँ पर एक चेक लगाना पड़ेगा। हमें ये चेक लगाना पड़ेगा कि इफ, इफ अगर मेरा एल वन डॉट हेड, अगर मेरा एल वन डॉट हेड अगर नल है तो मुझे कुछ भी प्रिंट नहीं करना है, मुझे सिंपली प्रिंट कर देना है क्या, link list is empty, list is empty. ये चेक मुझे लगाना पड़ेगा और बिना कुछ किए मुझे रिटर्न कर जाना है, ठीक है ना, नहीं तो फिर कोड हमारा एरर देगा, ठीक है। अब देखो अब प्रॉपर चल गया, हमारा टेन भी डिलीट हो गया, ट्वेंटी भी डिलीट हो गया, थर्टी फोर्टी सब डिलीट हो गया और हमारा प्रिंट हो गया लिस्ट इज एम्प्टी। तो इसका मतलब हमारे सारे टेस्ट चेक कर लिया हमने। एक चीज और चेक कर लेते हैं कि अगर मैं ऐसे एलिमेंट को डिलीट करना चाह रहा हूं जो मेरे Linked List में मौजूद ही नहीं है तो फिर क्या होगा, उसको भी चेक कर लेते हैं। तो एक काम करता हूं, यहां पर एक और बार डिलीशन फंक्शन को कॉल करता हूं और मैं इस बार उस नोड को डिलीट करने की कोशिश करता हूं जो मौजूद ही नहीं है, ठीक है ना। तो स्टार्टिंग में ही कर लेता हूं चेक, ठीक है ना, स्टार्टिंग में ही चेक कर लेता हूं कि अभी मेरे पास टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी सब है स्टार्टिंग में। मैं चेक करता हूं कि हंड्रेड मौजूद है क्या, है ना। तो मैं इसको रन करता हूं तो देखो पहले हंड्रेड को सर्च किया, एलिमेंट नॉट फाउंड, और उसके बाद टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी सारे डिलीट हो गए और लिस्ट इज एम्प्टी। तो इस तरीके से आप लोगों ने देख लिया कि Circular Linked List में हमने पूरा सब कुछ देख लिया, Insertion वाला कोड देख लिया, Deletion देख लिया, insertion at the front, between और end, deletion in the front, middle और एंड देख लिया। एक तरीके से सर्चिंग वाला पार्ट भी हो गया। मतलब एक ही वीडियो में आप लोगों ने Circular Linked List को एंड टू एंड सारी चीजें कवर कर ली है। और हमने इसको सिंगली Linked List से कंपेयर किया है क्योंकि मैंने उसी कोड को मॉडिफाई करके आपको करवाया है। मैंने ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए कि अब आप लोग का टारगेट है कि आप डबली Linked List में चेक करो कि कौन-कौन सी जगह पर हमें चेंजेस करना पड़ेगा कि सर्कुलर डबली Linked List हो जाए। तो ये आप लोग का टारगेट है। आप लोग को मैंने इतना पढ़ा दिया है कि आप इतना तो कर सको कि अब circular link list, doubly link list का कोड लिख सको। तो यहाँ पर आज की क्लास में हमारा Linked List वाला पूरा पार्ट कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट में हम लोग स्टैक और क्यू करेंगे। आप लोगों को मैं एक सजेशन दूंगा कि जितने भी मैंने कोड लिखवाए हैं आप बिना देखे खुद से जरूर लिखना, तभी आपकी प्रैक्टिस होगी। मेरे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि मुझसे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उनका कहना होता है कि अगर आप लोगों से मुझसे अगर आपने पूरा पढ़ लिया है तो वो दो तीन सौ लाइन का कोड बिना देखे आराम से लिख लेते हैं एक दो घंटे में। तो आपको भी वैसा ही बनना पड़ेगा, लास्ट तक सारे लेक्चर्स को फॉलो करना है। और दूसरा एक काम आपको ये करना है कि अपने जूनियर सीनियर्स और जो भी आपके फ्रेंड्स है सबको ज्यादा से ज्यादा शेयर करो इस चैनल के बारे में, ताकि उनको भी ये चैनल के बारे में पता चल सके और वो भी अपने नॉलेज को इंप्रूव कर सकें। साथ ही साथ कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग का भी मैं प्लेलिस्ट स्टार्ट करने वाला हूं, तो वो भी आप लोग को मिलेगा। Good evening Dipankar, good evening. धार्मिक का कहना है कि आपके डीएसए एंड आईओटी वाले क्लास मस्त है, समझ आ रहा है एक बार देखने पे, लेकिन फिर भी दो बार लेता हूं, समझ लेता हूं। अभी एवीएल ट्री पार्ट वन तक पहुंचा हूं, ठीक है, पढ़ो, बेहतरीन एवीएल ट्री अगर आप पढ़ोगे ना उसमें तो जितना डिटेल में मैंने एवीएल ट्री पढ़ाया है शायद ही आपको कहीं पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, AVL tree, dynamic programming, greedy algorithm, आप उस पूरे सब्जेक्ट को पढ़ो। धार्मिक जो है वो पेड स्टूडेंट, Paid Course का बैच का स्टूडेंट है वो, तो वही वो बता रहा है। उसमें मैंने ग्रीडी और डायनामिक प्रोग्रामिंग भी पढ़ाया है, आप देखना उसमें बहुत ही अलग लेवल पर उसको पढ़ाया हुआ है। तो अगर आप लोगों में से किसी को भी अगर कोई भी गाइडेंस चाहिए हो, कोई भी सब्जेक्ट के रिगार्डिंग पूछना हो, कौन सा कोर्सेज आप लोगों को ज्वाइन कर सकते हो, उन सारी डिटेल्स जो है आपको मैं अपने इस नंबर पे आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ, nine triple five zero three double one three seven. ये व्हाट्सएप मैसेज आप लोग कर दो, कॉल कर लो। तो अगर आपको कोई भी प्रोग्रामिंग रिलेटेड अगर आपको कोई कोर्स चाहिए है, प्लेसमेंट रिलेटेड अगर आपको कोई गाइडेंस चाहिए है या कोई कोर्स की रिक्वायरमेंट है, तो प्रोग्रामिंग रिलेटेड, प्लेसमेंट रिलेटेड।
या फिर अगर आप GATE की प्रिपरेशन करना चाह रहे हो जो कि एमटेक वगैरह के लिए होता है, MCA student, बीटेक स्टूडेंट कर सकते हैं, और यूजीसी NET की अगर आपको प्रिपरेशन करना है, या फिर कई सारे और भी एग्जाम्स होते हैं उनमें से किसी भी आपको प्रिपरेशन करना है, या फिर आपके कॉलेज में कोई सब्जेक्ट आपको परेशान कर रहा है, operating system, digital electronics, DBMS, networking, theory of computation, कोई भी सब्जेक्ट अगर आपको परेशान कर रहा है तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप अपना फुल कोर्स ले सकते हो, जिससे कि आपका अपनी जो दिक्कतें हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। ठीक है। फ्रेमवर्क कौन सा है? बहुत सारे फ्रेमवर्क्स होते हैं, आप ऐसा नहीं सोच सकते कि है ना कौन सा फ्रेमवर्क आपके जॉब दिला देगा। ये बहुत बड़ा मिथ है कि हम लोग है ना ये फ्रेमवर्क पढ़ लेंगे, या फिर अगर मैं ये लैंग्वेज पढ़ लूंगा, या फिर मैं अपना डोमेन पहले से डिसाइड कर लूंगा तो मेरा जॉब लग जाएगा। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मैंने देखा है कई स्टूडेंट्स को तो मैंने इस बारे में डांटा है। मतलब कि मुझसे सवाल ये पूछते हैं कि सर हम कौन सी फील्ड को चूज करें जिससे कि मेरा जॉब लग जाए, या फिर मुझे कौन सा डोमेन सिलेक्ट करना चाहिए, मुझे वेब डेवलपमेंट में जाना चाहिए, या फिर मुझे मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में जाना चाहिए, या फिर मुझे बैकएंड डेवलपमेंट में जाना चाहिए। अरे ये सवाल महामूर्खों वाला सवाल है, महामूर्खों वाला सवाल है। अगर आप फ्रेशर हो तो आपकी फर्स्ट रिक्वायरमेंट है जॉब। आपको मोबाइल डेवलपमेंट करने को बोलेंगे आपको करना पड़ेगा, आपको वेब डेवलपमेंट करने को बोलेंगे आपको करना पड़ेगा, आपको बैकएंड डेवलपर का काम मिलेगा आपको करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी फर्स्ट रिक्वायरमेंट है जॉब। आप ये बताओगे क्या कंपनी को कि मुझे ये वाला काम दो? नहीं, वो आपको बताएंगे। तो आप अभी ये नहीं सोच सकते कि मुझे किस फील्ड में जाना है, आपको पहले जॉब लेनी है, उसके बाद आप अपने डोमेन को डिसाइड करोगे जब आप काम करने लगोगे कि मुझे किस फील्ड में जाना है। बोलते क्या है कि सर हमारे सीनियर ने कहा है, हमारे टीचर ने कहा है कि अपनी डोमेन डिसाइड कर लो और उसी के बारे में पढ़ो। अरे तुम महामूर्ख हो, ऐसा नहीं होता है। कई लोग बोलते हैं कि सर हम पाइथन पढ़ लेंगे, फ्रेमवर्क पढ़ लेंगे, ये पढ़ लेंगे, वो पढ़ लेंगे तो जॉब लग जाएगी। क्या कैसे लग जाएगी, इसकी क्या गारंटी है? अगर मैं कहूं कि जेंगो पढ़ लो, पाइथन में जेंगो फ्रेमवर्क पढ़ लो, तो जरूरी है कि जो कंपनी आएगी उसको जेंगो पे ही काम करना है। हो सकता है उसको फ्लास्क पे काम करना हो, आपने फ्लास्क पढ़ लिया उसको जेंगो पे काम करना है, आपने दोनों पढ़ लिया अब उसको जावा में काम करना है, उसको स्प्रिंग हाइबरनेट चाहिए, क्या क्या पढ़ोगे? ऐसा नहीं होता है। आपको अपनी कोडिंग स्किल इंप्रूव करनी है, चाहे आप सी प्लस प्लस में कोड लिखो, चाहे आप जावा में कोड करो, अपना डीएसए स्ट्रॉन्ग करो, ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ो, डीबीएमएस पढ़ो, नेटवर्किंग पढ़ो, ये सारे सब्जेक्ट पढ़ो, ओवरऑल डेवलपमेंट करो। जितने भी आपके कॉलेज में सब्जेक्ट है आपको सारे सब्जेक्ट आने चाहिए, तब आप ओवरऑल डेवलपमेंट कर पाओगे। और फिर कोई भी कंपनी आए उसमें आप बैठो, हर जगह अप्लाई करो, हर जगह की कंपनी में बैठो और जो काम मिलता है वो करो। ये मत बोलो कि मुझे क्या करना चाहिए, ये बिल्कुल गलत जवाब सवाल है। ऐसा पूछने वाले भी मूर्ख हैं और जो आपको बता रहे हैं वो भी गलत है। ऐसा नहीं होता। आपको पहली रिक्वायरमेंट है जॉब, आपको जो काम मिलेगा वो आपको करना पड़ेगा।
और ऐसा नहीं होता कि आपने जो आज सीख लिया वही आपको जिंदगी भर लेके जाना है। टेक्नोलॉजीज चेंज होंगी, आप जब जॉब करने जाओगे दो चार पांच साल में फिर टेक्नोलॉजी चेंज हो जाएगी, तो क्या आप उसी के दम पे जिंदगी भर रहने वाले हो? नहीं। नॉलेज को बढ़ाओगे तो सब कुछ कर पाओगे। तो जितने भी प्रोग्रामिंग से रिलेटेड जो भी आप पढ़ रहे हो, ओवरऑल सब कुछ पढ़ो, ठीक है ना। आपको जो करिकुलम में है वो सारे सब्जेक्ट की नॉलेज आपको होना चाहिए। आपको कंपाइलर डिजाइन भी अच्छे से आना चाहिए, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम भी अच्छे से आना चाहिए। हाँ, अगर आपके पास कम टाइम है, अगर आपके पास कम टाइम है तो C plus plus, D S A, Java ये मिनिमम करना है, डी एस ए तो करना ही करना है। लेकिन अगर आप अभी फ्रेशर हो, अभी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, आप ओवरऑल सब कुछ पढ़ो। और इसलिए मैं सबसे पहले सजेस्ट करता हूं कि बीटेक एमसीए स्टूडेंट जो होते हैं वो GATE और NET की तैयारी करो, क्योंकि ये सुपर सेट है। अगर आपने इसकी तैयारी करी है तो आपको सब कुछ आ जाता है। आपका इसमें C plus plus, D S A, programming वो सब भी इंक्लूडेड होता है, साथ ही साथ आपका PLACEMENT भी इंक्लूड होता है, आपका PROGRAMMING भी इंक्लूड होता है, सब कुछ होता है। ये सुपर सेट है, GATE और NET सुपर सेट है। अगर आपने GATE की NET की तैयारी करी है तो आपको सब कुछ आता है, आपको PROGRAMMING भी आती है, आप PLACEMENT के लिए भी तैयार हो, आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए भी तैयार हो, गवर्नमेंट जॉब्स निकलती हैं कंप्यूटर साइंस की, उसके लिए भी तैयार हो। तो आपको इन चीजों के, मैं कहता ही हूं, अगर आप बीटेक कर रहे हो, अगर आप एमसीए कर रहे हो, तो आपको इन एग्जाम्स की तैयारी करनी ही चाहिए, चाहे आपको एग्जाम देना हो चाहे ना देना हो, आपको इनकी तैयारी करनी ही चाहिए। ये नेसेसरी है और ये नेसेसरी कर देना चाहिए कॉलेज वालों को। ऐसा कई लोगों ने कहा है, ऐसा कई लोगों ने सजेस्ट भी किया है और कई कॉलेजेस में ये कंपलसरी भी है कि आपको GATE का एग्जाम देना ही है। कई मैंने देखा है कि कॉलेजेस ऐसे हैं जिसमें कि फाइनल एग्जाम में आपको GATE क्वालिफाई करना जरूरी है। बहुत कम जगह पर है, लेकिन अगर ऐसा कर दिया जाए सब जगह पर तो बहुत अच्छा डेवलपमेंट होगा, ठीक है। तो आप अगर बीटेक एमसीए कर रहे हो तो आपको ये करना ही चाहिए, ये एग्जाम आपको टारगेट करना ही चाहिए। और इसकी प्लेस, इनकी तैयारी भी मैं करवाता हूँ, इसकी क्लासेस ऑलरेडी चलती हैं, तो अगर आपको डिटेल चाहिए हो तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप पूछ सकते हो। अ, मैं नॉन टेक बैकग्राउंड से हूँ सर, कोर्स के बाद अप्लाई कर सकता हूँ जॉब के लिए और कुछ पढ़ना है like D B M S and all. तो जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है धार्मिक, आप मुझे इस WhatsApp नंबर पे कॉन्टेक्ट कर लेना, उसके कोर्सेज मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। नहीं विश्वजीत, अभी मैं सब अपना अभी यहाँ पर ही आपको कोर्स यहीं पर ही आपको प्रोवाइड करूंगा अपनी खुद की ऐप पर, ठीक है। मेरी खुद की पर्सनलाइज्ड ऐप है, उसी में ही आपको सारे कोर्सेज मिलेंगे। क्लियर? चलिए, तो आगे का हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं। आई होप जो मैंने आपको गाइडेंस दी है ये आपको हेल्प करे। बाकी जो भी आपको पूछना हो आप मुझे पूछ लेना, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो वीडियोस, ताकि उन तक भी ये सारी बातें पहुंचे और वो भी अपने अपने इंप्रूवमेंट में कुछ ना कुछ कर सके। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much. और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.